history के ये चार चैप्टर्स ANIMATED तरीके से जला देने के बाद हम आ चुके हैं last chapter print culture and the modern world पे। इसमें हमें डिस्कस करना है कि कैसे print, यानी कि जो भी तुम पैराग्राफ देखते हो एक पेज पे, उसमें एक वर्ड होता है, उस वर्ड में एक लेटर होता है, ये लेटर कैसे पेज पे आया, print कैसे, इन्वेंशन कैसे हुआ print का, पूरे वर्ल्ड में कैसे फिर print फैला, और पूरे वर्ल्ड में फैलने के बाद print का क्या इंपैक्ट पड़ा पूरे वर्ल्ड पे, कैसे दुनिया बदल गई print के इन्वेंशन के बाद, print के इन्वेंशन के फैलने के बाद। के बाद यहां तक कि मैं जो ये लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूं और तुम ये जो चैप्टर पढ़ने जा रहे हो, इसका भी रीज़न तो एक प्रिंटेड मैटर तुम्हारी एनसीईआरटी बुक ही है। और ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, बिल्कुल इंटरेस्टिंग तरीके से हम ये चैप्टर खत्म करेंगे वन शॉट में। इस एक वीडियो में चैप्टर को स्वाहा कर देंगे ANIMATED तरीके से, और वीडियो में ही Important Questions भी डिस्कस कर लेंगे। फिर चले जाना डिस्क्रिप्शन में या हमारी वेबसाइट पे padhle akshay डॉट कॉम पे, जहां तुम्हें मिल जाएगी वर्कशीट। इसमें है MCQs, important questions, previous year questions, case based questions और यहां तक कि इंपॉर्टेंट इमेज बेस्ड क्वेश्चंस भी। पॉपकॉर्न ऑर्डर कर लो। Topic one, the first printed books, कि कहां से ओरिजिनेशन होता है, कहां से स्टार्ट होता है print का, प्रिंटेड बुक्स का। तो सबसे पहली कंट्रीज कौन सी थी जहां पर सबसे पुरानी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी डेवलप हुई? China, Japan and Korea. इसको ऐसे याद कर लो कि हमें पढ़ लिख कर क्या बोला जाता है करने को, कि जाओ कमाओ, पढ़ाई लिखाई करो और फिर जाओ कमाओ। तो चलो जाओ कमाओ, चलो जाओ कमाओ, सी जे के से चाइना, जापान, कोरिया, ये तीन कंट्रीज में स्टार्ट हुआ था। और यहां पर ये उस टाइम पर सिस्टम था हैंड प्रिंटिंग का, कि हाथ से प्रिंटिंग हो रही थी। अब हाथ से प्रिंटिंग का मतलब है कि उस टाइम पे वुड ब्लॉक्स के ऊपर पेजेस को रब करके प्रिंटिंग की जाती थी। यानी कि जो लकड़ी होती है, लकड़ी को काट दो और उसको इस शेप में काटो, ऐसा बनाओ कि वो एक लेटर टाइप का दिखे, और उसको इंक से भर दो, वो इंक जैसा लग जाए, और उसके ऊपर पेपर को रब करो, ठीक है, उसको रब करो तो पेपर पे वैसा इंप्रेशन बन जाएगा जैसा वो लकड़ी का इंप्रेशन है जिसपे इंक लगा हुआ है। तो इतने ज़्यादा कठिन तरीके से उस टाइम पर प्रिंटिंग होती थी एक एक लेटर की, और उस तरह से पूरा का पूरा प्रिंटिंग का प्रोसेस होता था। अब ये करता कौन था? जो स्किल्ड लोग होते थे उस टाइम के, जो एक प्रिंटिंग हो गई उसको ढेर सारा डुप्लीकेट करते थे, क्योंकि सिर्फ एक बुक तो बनती नहीं है, तो उसकी कई सारी कॉपीज जो बनाते थे डुप्लीकेट करते थे, बिल्कुल एग्जैक्ट, बिल्कुल एग्जैक्ट उसी तरह डुप्लीकेट करते थे जैसे सेम फोटो कॉपी की गई उस टाइम पे। और ये फोटो कॉपी करने की आर्ट को, इस कला को बोलते थे कैलीग्राफी। कैलीग्राफी की डेफिनेशन आ सकती है तो लिख देना वही चीज़ की the art of beautiful and stylish writing, कि ब्यूटीफुल और अच्छी स्टाइल में राइटिंग करने को कहते थे कैलीग्राफी। फिर देखो अब तुम्हें क्वेश्चन आ रहा होगा दिमाग में कि यार ये चाइना, जापान एंड कोरिया में ही क्यों print की सबसे पहली टेक्नोलॉजी, सबसे पुरानी टेक्नोलॉजी डेवलप हुई।
और कौन सी टेक्नोलॉजी? हैंड प्रिंटिंग। तो स्टार्ट इन्वेंशन वहां पर क्यों हुआ? क्योंकि चाइना की पॉपुलेशन उस टाइम पर भी ज़्यादा थी। अब पॉपुलेशन ज़्यादा है तो वहां पर जो नौकरी करने वाले लोग होंगे, यानी कि जो एम्प्लॉयज़ होंगे, वो भी ज़्यादा होंगे। तो एक बहुत बड़ी एम्प्लॉयज़ की टीम बनाने के लिए, बहुत बड़ा ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम बनाने के लिए, ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम का मतलब जो गवर्नमेंट सर्विसेज वाले लोग होते हैं वो, तो बहुत बड़ी पूरी टीम बनाने के लिए एग्जाम कंडक्ट कराना पड़ता था। अब एग्जाम कंडक्ट करवाना है तो उसके लिए चाहिए बुक्स, और बुक्स print करवानी पड़ती थी। तो बुक्स print करवाने के लिए वहां पर स्टार्ट हुआ था प्रिंटेड मटेरियल का इन्वेंशन। ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन, सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन वहीं पर होता था। और जैसे जैसे लोगों ने देखा कि बुक्स पढ़ के एग्जाम पास करके नौकरी मिल रही है, तो और लोग और कैंडिडेट्स बढ़ते गए एग्जामिनेशन के, और जैसे जैसे कैंडिडेट्स बढ़ते गए वैसे वैसे print का वॉल्यूम बढ़ता गया, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रिंटिंग होने लग गई चाइना में ही। फिर उसके बाद ये टाइम था सिक्सटीन सेंचुरी का, देन सेवनटीन सेंचुरी में, सौ साल के बाद सेवनटीन सेंचुरी में सिर्फ अब exams के लिए नहीं, कई अलग अलग तरीके के लिए print यूज़ हो रहा था। जैसे कि अगर कोई बोर हो रहा है तो अलग अलग चीज़ें पढ़ना प्रीफर करता था, जैसे कि फिक्शनल चीज़ें, पोएट्री, ऑटोबायोग्राफीज, लोगों के बारे में जानता था, रोमांटिक चीज़ें, यहाँ तक कि मैन वुमेन सब पढ़ते थे, पढ़ते थे और खुद लिखते भी थे यहाँ तक कि। फिर धीरे धीरे हुआ ये कि एक नया रीडिंग कल्चर आ गया, प्लस एक नई टेक्नोलॉजी आ गई, वेस्टर्न प्रिंटिंग टेक्निक्स आ गई। अब वेस्टर्न पावर्स ने क्या किया, उस टाइम पर भी वेस्टर्न पावर्स ही सबसे ज़्यादा पावरफुल थी। वेस्टर्न पावर्स यानी कि इधर यूरोप के लोग, उन्होंने शंघाई को क्या बना दिया, hub of new printing technology. Shanghai क्या है हम सबको पता है, कोरोना वायरस के बाद चाइना का एक सिटी शंघाई, उसको क्या बना दिया, न्यू print culture का हब बना दिया। अब वहां पर क्या होता था, हैंड प्रिंटिंग से शिफ्ट होने लग गया मैकेनिकल प्रिंटिंग पे, क्योंकि वहां पर मशीन्स और काफी सारी चीजें वहां पर फिक्स कर दी किसने, वेस्टर्न पावर्स ने। अब ये तो स्टोरी थी चाइना की, देखना है हमें अब स्टोरी जापान की कि जापान में क्या हुआ। तो जो चाइना के बुद्धिस्ट मिशनरीज थे, हमने ग्लोबल वाले चैप्टर में देखा था कि लोग इधर से उधर मूव करते थे in search of knowledge and everything. तो नॉलेज के लिए जो बुद्धिस्ट मिशनरीज थे वो लोग हैंड print टेक्नोलॉजी को जापान में जाके इंट्रोड्यूस कर देते हैं इन एडी 768 टू 770, ये ईयर है, और एडी 768 टू 770 यानी कि बहुत पहले के टाइम है। अब जो सबसे पुरानी जापानीज बुक थी वो इंपॉर्टेंट है, वो याद कर लो कि सबसे पुरानी जापानीज बुक थी डायमंड सूत्रा। क्या थी? द बुद्धिस्ट डायमंड सूत्रा। इसके बारे में कुछ फीचर्स याद कर लो। सबसे पहला कि ये बुक print हुई थी एडी 868 में। किसमें? 868 में। इसमें दूसरा पॉइंट कि इसमें सिक्स शीट्स थी of text and wood cut illustration. Text था और वुड कट के इलस्ट्रेशन थे, यानी कि लकड़ियों के काटे हुए इलस्ट्रेशन थे। कितनी शीट्स? सिक्स शीट्स। और तीसरा पॉइंट कि इसमें पिक्चर्स भी प्रिंटेड थी टेक्सटाइल पर, प्लेइंग कार्ड पे और पेपर मनी पे। क्या था? पिक्चर्स प्रिंटेड थी टेक्सटाइल्स पे, कपड़ों पे, प्लेइंग कार्ड पे और पेपर मनी पे। और ये इमेज है, एक पेज है डायमंड सूत्रा का ही, यानी कि सबसे पुरानी जापानीज बुक का। देखो फिर वहाँ पर विजुअल मटेरियल का भी प्रोडक्शन होने लग गया, क्योंकि कई जगह पर एक शहर है टोक्यो का नाम पहले उस टाइम पर क्या था वहाँ पे ईडो, वहाँ पर कई सारी अलग-अलग टेक्नोलॉजी की प्रिंटिंग आने लग गई। एक नया आर्ट फॉर्म आया जिसको बोला गया उकियो, जहाँ पे पिक्चर बनाई जाती थी फ्लोटिंग वर्ल्ड की। देखो ये एक इमेज है, ये एक आर्ट फॉर्म, इसको बोलते हैं उकियो। क्या बोलते हैं? उकियो। और नीचे ये एक और print है, ये भी उकियो का ही फॉर्म है। तो ये हमने देखा बहुत पुराने टाइम पे कि जापान और चाइना में कैसे कैसे print स्टार्ट हुआ। देन आ जाते हैं टॉपिक टू पे, print Comes To Europe. जो मैंने बताया कि लोग इधर से उधर ट्रैवल करते थे तो सारी चीज़ें मूव होती थी। अब यूरोप में कैसे print आया ये देखना है। हम सबको पता है, चैप्टर पढ़ा था ना हमने making of the global world में कि सिल्क रूट से सब कुछ ट्रांसफर होता था, जैसे कि सिल्क एंड स्पाइसेस ट्रांसफर होती थी चाइना से यूरोप में। तो उसी तरह चाइना से यूरोप में सेम रूट पे ट्रैवल हुआ पेपर। और पेपर जैसे ही उधर ट्रैवल हुआ, किसके द्वारा? मार्को पोलो। जब वो इटली वापस आ रहे थे चाइना के एक्सप्लोरेशन के बाद, तो मार्को पोलो ने देखा कि कैसे लोग, इटली के लोग स्टार्ट कर सकते हैं अपना खुद का वुड ब्लॉक प्रिंटिंग, जो उस टाइम पे बिल्कुल नया था यूरोप में। तो वुड ब्लॉक प्रिंटिंग बिल्कुल फैल गई यूरोप में भी, जो पहले कहाँ पर चलती थी? चाइना में। फिर कैसे स्टार्ट हुआ? लग्जरी एडिशंस आने लग गए हैंड रिटन प्रिंटिंग के, किस पे? वेल्लम पे। कि अभी तक तो पेजेस पे हो रही थी प्रिंटिंग, जो मैंने बताया वुड ब्लॉक से, लेकिन जो लग्जरी एडिशंस थे वो किस पे print हो रहे थे? वेल्लम पे। वेल्लम क्या है? A parchment made from the skin of animals, यानी एनिमल्स की स्किन को काट करके निकालना और उसकी स्किन पर प्रिंटिंग करना। ये बहुत अमीर लोग सोचते थे कि ये इसमें हमारी क्लास दिख रही है और हम अमीरियत दिखा रहे हैं, अपनी रईसियत दिखा रहे हैं। और ये बहुत इलाइट्स लोग यानी कि अमीर लोग ही इसको अफोर्ड कर पाते थे। और उस टाइम पर क्योंकि ये सब बहुत महँगा था, एक एक कॉपी एकदम हैंड रिटन बनाना, बैठ के कॉपी करना, ये सब कितना टाइम वाला भी था। और जो लोग ये काम करते थे बैठ के, उनको बोला जाता था स्क्राइब्स, जो हैंड एंड कॉपी करते थे, बैठ के बनाते थे एक एक चीज़। अब लेकिन धीरे धीरे अर्ली फिफ्टीन सेंचुरी में वुड ब्लॉक प्रिंटिंग बहुत ज़्यादा यूज़ होने लग गई। लोगों ने टेक्सटाइल पे प्रिंटिंग चालू कर दी, यानी कि कपड़ों पे प्रिंटिंग, प्लेइंग कार्ड्स की प्रिंटिंग चालू हो गई, रिलीजियस पिक्चर की प्रिंटिंग चालू हो गई, यानी कि बहुत तेज़ी से प्रिंटिंग फैल चुकी थी। लेकिन धीरे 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 ऐसा महसूस किया गया कि डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ रही है और ज़्यादा से ज़्यादा टेक्स्ट हमें चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रिंटेड मटेरियल चाहिए, जिसके लिए कुछ नया इन्वेंशन की ज़रूरत है। क्योंकि कब तक हम लकड़ी काट के उसका इंप्रेशन इंक चिपका कर उसको रब करते रहेंगे पेपर के अगेंस्ट। इतना ईजी तो है नहीं कि पेपर पर रगड़ते रहो बैठ के लकड़ियाँ।
तो उसके बाद होता है एक इन्वेंशन, आता है एक हीरो। उस हीरो का नाम है जोहान Gutenberg. क्या नाम है? जोहान Gutenberg, जो इन्वेंशन करते हैं वर्ल्ड का सबसे पहला Printing Press का। इन्वेंशन होता है फोर्टीन थर्टीज में। कब? फोर्टीन थर्टीज में। सबसे पहले Gutenberg की थोड़ी सी बैकग्राउंड स्टोरी जान लो। जैसे इंडियन आइडल में जानते हैं ना कि मैं बहुत गरीब घर से आई हूँ, मैं यहाँ पे गाना गाने आई हूँ, वैसे ही इनकी स्टोरी जानना जरूरी क्योंकि कभी-कभी पूछ लेता है एग्जाम में। बचपन से उन्होंने देखा था, Gutenberg ने देखा था वाइन और ओलिव प्रेस, ठीक है, वाइन और ओलिव प्रेस देखा था बचपन से। और बचपन से उनको आर्ट आई थी, उनको कला सीख ली थी उन्होंने किस चीज़ की, स्टोन्स पॉलिश करने की, और एक बहुत बढ़िया गोल्ड स्मिथ बन गए थे। गोल्ड स्मिथ यानी कि जो सोने के आर्टिकल्स या ऑर्नामेंट्स बनाता है यार, अरे बेसिक लैंग्वेज में सुनार। और उन्हें लेड मोल्ड्स भी बनाने आता था जिससे वो ट्रिंकेट्स बनाते थे। तो देखो क्या क्या क्वालिटीज थी कि बचपन से ही उन्होंने वाइन और ऑलिव का प्रेस देखा था, यानी कि वाइन और ऑलिव बनाने की एक समझ लो फैक्ट्री, और उन्होंने देखा था कि कैसे स्टोन पॉलिश करते हैं, उन्होंने सीख लिया था स्टोन पॉलिश करना, और एक गोल्ड स्मिथ बन गए थे, अच्छे सुनार बन गए थे, लेड मोल्ड्स बनाने लग गए थे। तो अब ये सब चीज़ों की नॉलेज मिलाकर उन्होंने देखा कि वो एक ऐसा मेटल टाइप कास्ट कर सकते हैं जिससे लेटर बन जाए। जब वो लेड मोल्ड्स बना ही रहे थे, लेड मेटल होता है, उससे मोल्ड्स बना ही रहे थे, तो उन्होंने बना दिया एक मेटल का कास्ट जो एक अल्फाबेट की तरह दिखता था। अब उस सिस्टम से उन्होंने उस सिस्टम को इम्प्रूव किया कहाँ, 1448 में, 1430 से स्टार्ट करके 1448, 18 साल लगाकर उन्होंने ये सिस्टम अपना परफेक्ट कर दिया और उनकी पहली प्रिंटेड बुक थी दी बाइबल। और इसके बारे में जान लो कि वो 180 कॉपीज print हुई थी उस टाइम पे, जिसको 3 साल लग गए थे। सोचो 180 कॉपीज सिर्फ print होने में 3 साल लग गए थे। और उस टाइम पे, उस टाइम पे ये बहुत फास्ट माना जाता था क्योंकि और ज़्यादा टाइम लगता था उस टाइम पे। और ये टेक्नोलॉजी क्या थी, ये टेक्नोलॉजी Gutenberg Printing Press का ये एक इमेज दिया हुआ है, ऐसे पेज को रखो, ऊपर से फिर इंप्रेस करो, एक इंप्रेशन आएगा। तो इस टाइप का पूरा का पूरा फ्रेमवर्क था। अब जो न्यू टेक्नोलॉजी थी कि वो पूरा का पूरा पुरानी टेक्नोलॉजी को, पुराने तरीके को, हैंड राइटिंग वाले तरीके को डिस्प्लेस नहीं कर पाई थी, हटा नहीं पाई थी। क्यों? इसके कुछ कारण हैं। सबसे पहला कि जो प्रिंटेड टेक्नोलॉजी इन्होंने इंट्रोड्यूस की भी थी, ये बिल्कुल सिमिलर से दिखते थे हैंड मैन्यूस्क्रिप्ट से, क्योंकि हाथ से लिखोगे टेक्स्ट या फिर टाइप करके लिखोगे, यानी कि इम्प्रिंट करके लिखोगे, तो बिल्कुल सेम ही तो रहेगा ऑलमोस्ट। यहाँ तक कि जो मेटल लेटर्स थे, जो मेटल लेटर्स इन्होंने बनाए थे मेटल के, वो बिल्कुल सेम लगते थे, हैंड एंड स्टाइल के लगते थे। बॉर्डर्स जो थे वो बिल्कुल ऐसे लगते थे जैसे हाथ से ही किए गए हों। और इलस्ट्रेशंस को पेंट किया जाता था, यानी कि एक एक चीज़ को पेंट किया जाता था। और जो बुक्स थी ना, वो जो अमीर लोग थे वो बुक्स ऐसी प्रीफर करते थे जिसमें थोड़ी डेकोरेशन वगैरह हो, तो डेकोरेशन के लिए पेज भी ब्लैंक छोड़ दिया जाता था। लेकिन अब ऐसा हम नहीं कर सकते हैं जहाँ पर हम प्रिंटिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए हैंड रिटन मटेरियल उस टाइम पर भी कई जगह पर प्रीफर किया जाता था।
अब 1450 से 1550 तक Printing Press कई जगह पर सेटअप कर दिए गए। जर्मनी से प्रिंटर ट्रैवल करते थे अलग अलग वर्ल्ड में अलग अलग एरियाज में देखने के लिए कि क्या चल रहा है, कैसे और इम्प्रूव किया जाए। तो उसके बाद जैसे जैसे Printing Press बढ़ने लग गए, बुक प्रोडक्शन बढ़ गया, नई नई बुक्स प्रोड्यूस होने लग गई, ज़्यादा मात्रा में बुक्स प्रोड्यूस होने लग गई और सिक्सटीन सेंचुरी तक 200 मिलियन कॉपीज बुक्स की फैल गई थी। तो अब एक शिफ्ट आ चुका था हैंड प्रिंटिंग से कहाँ, मैकेनिकल प्रिंटिंग में। और ये शिफ्ट लाया था एक रिवॉल्यूशन। क्या रिवॉल्यूशन? कि पहले जहां एक एक कॉपीज बन रही, दो दो कॉपीज बन रही है, फिर उसके बाद Printing Press आने के बाद भी सबसे पहली जो बाइबल थी उसको तीन साल लग गए 180 कॉपीज बनाने में। लेकिन अब सिक्सटीन सेंचुरी में 200 मिलियन कॉपीज, इतनी कॉपीज तक बनाना चालू कर दिए थे उस टाइम पे। आते हैं टॉपिक थ्री पे, the print revolution and its impact. कि ये जो print रिवॉल्यूशन हुआ इसका इंपैक्ट क्या पड़ा। सबसे पहला कि एक बिल्कुल नई रीडिंग की पब्लिक आ गई थी, बिल्कुल नए लोग आ गए थे। कैसे? देखो उस टाइम पर पहले सिर्फ स्टूडेंट्स पढ़ रहे थे यार, सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट्स कि हाँ हम पढ़ेंगे, एग्जाम पास करेंगे, नौकरी पाएंगे। लेकिन अब एक बिल्कुल नए लोग आ गए थे पढ़ने के लिए। जैसे इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। पहला पॉइंट कि reading was restricted to the elites. Earlier reading was restricted to the elites, यानी कि अमीर लोगों तक रिस्ट्रिक्टेड थी, कॉमन पीपल के पास नहीं था क्योंकि उतना महंगा था उस टाइम पे। और common people lived in a world of oral culture. Common people oral culture पे रहते थे क्योंकि जो अमीर लोग हैं, इक्का दुक्का के पास किताब है तो वो पढ़ के सुनाता था और ग्रुप बना के नुक्कड़ पे बैठ के लोग सुनते थे। They heard sacred text read out, ballads recited and folk tales narrated. उनको क्या क्या पसंद था कि कोई बल्लाड्स चिल्ला चिल्ला कर उन्हें सुनाए, जो सेक्रेड टेक्स्ट है, रिलीजियस टेक्स्ट है, उसको चिल्ला कर सुनाए, और फोक टेल्स कहानी किस्से भी सुनाए। बल्लाड्स क्या है? बल्लाड यार इसकी डेफिनेशन देखो सबसे पहले, historical account of folk tale in verse usually sung और रिसाइटेड, कि एक फोक टेल का यानी कि पुरानी history का कोई कहानी किस्सा जिसको गा गा के चिल्ला चिल्ला के जिसको बताया जाता है। तो अब people collectively heard a story और सॉ अ परफॉर्मेंस, नुक्कड़ पे बैठ के सब सारे मिल के देखते थे। अब before the age of print books were not only expensive but they could not be produce in sufficient manner. सिर्फ महंगी थोड़ी थी, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में प्रोड्यूस भी नहीं किया जा सकता था क्योंकि पुरानी टेक्नोलॉजीज काफ़ी स्लो थी। लेकिन अब कई सारी टेक्नोलॉजीज के बाद, ये Printing Press होने के बाद बहुत ही ईजिली अच्छी मात्रा में बढ़, पढ़ जा रही थी, अच्छी मात्रा में प्रोड्यूस हो जा रही थी और लोग पढ़ भी रहे थे। तो जो हियरिंग सेक्शन था, हियरिंग पब्लिक से ट्रांसफॉर्मेशन हुआ रीडिंग पब्लिक में, क्योंकि कई सारे लोग अब पढ़ रहे थे बुक्स को। लेकिन दिक्कत तो यही है ना यार कि कैसे सब लोग पढ़ पाएंगे। जो लोग लिटरेट हैं, पढ़े लिखे हैं, सिर्फ वही लोग पढ़ पाएंगे। जो लोग नहीं पढ़ लिख पाते थे वो कहीं नुक्कड़ वगैरह पे बैठ के लोग जो पढ़ के सुनाते थे उनकी बातों को सिर्फ सुनते थे, सिर्फ और सिर्फ सुन के ही मज़ा ले पाते थे। अब जब सुन रहे हैं, लोग बात कर रहे हैं, तो वहाँ पर डिबेट्स भी होगी। तो रिलीजियस डिबेट चालू हो गई यार print के बाद। जैसे कि एक लाइन एनसीईआरटी में तुम्हें मिलेगी देखने को कि not everyone welcome the printed book and those who did also had fears about it. कि सबने प्रिंटेड बुक का वेलकम नहीं किया, सबने स्वागत नहीं किया, सबको अच्छा नहीं लगा, और जिन्होंने स्वागत किया भी, जिनको मजा भी आया प्रिंटेड बुक से, उनको भी थोड़ा सा डर था। अब वो क्या डर था ये देखो। पहला, it was feared that if there was no control over what was printed and read then rebellious and irreligious thoughts might spread. कि लोगों में डर था कि अगर इस पर कोई कंट्रोल नहीं हुआ कि क्या print हो रहा है, क्योंकि कोई भी अपने मन की चीज़ print करवा सकता था, जिसको जो मन है लिख रहा है और जाकर print करवा रहा है Printing Press में। तो अगर कुछ भी print करवाने लग गए लोग तो कुछ रिबिलियस चीज़ें लिख सकते हैं, यानी कि क्रांतिकारी चीज़ें लिख सकते हैं, उल्टी चीज़ें लिख सकते हैं और इररिलीजियस चीज़ें लिख सकते हैं जो रिलीजन के खिलाफ हो। उस टाइम पर लोग सबसे ज़्यादा बिलीव करते थे रिलीजन में, और रिलीजन के खिलाफ कोई लिखेगा तो लड़ाई होगी, कॉन्फ्लिक्ट होगा। दूसरा, if that happened the authority of valuable literature would be destroyed. कि अगर ऐसा होता है तो जो अथॉरिटी है ना वैल्यूएबल लिटरेचर की, कि यानी जो लोग अच्छा भी लिटरेचर प्रोड्यूस कर रहे हैं उसकी अथॉरिटी भी खत्म हो जाएगी, उसको भी लोग बिल्कुल डिस्क्रेडिट कर देंगे कि अरे print बहुत बेकार चीज़ है। अगर ऐसा हो गया, print का अगर मिसयूज चालू हो गया, तो जो लोग अच्छा भी print कर रहे हैं उसको भी ऐसा देखने लग जाएंगे कि print एक बुरी चीज़ है। और तीसरी पॉइंट कि expressed by religious authorities and monarchs as well as many writers and artists, this anxiety was the basis of widespread criticism of new printed literature that had begun to circulate. कि ऐसे सेम व्यूज कई आर्टिस्ट के थे, कई उस टाइम के रूलर्स के थे, मोनार्क्स के थे, अथॉरिटीज के थे, और उनका मानना यही था, उनकी एंजाइटी का रीज़न क्या था कि ऐसा प्रिंटेड मैटर अगर सर्कुलेट हो गया तो उनको बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म झेलने मिलेगा, उन आर्टिस्ट को, उन रिलीजियस अथॉरिटीज़ को, उन राजाओं को। क्योंकि अगर किसी के भी स्टेट में प्रजा के बीच में अगर कुछ भी फैल रहा है उल्टी सीधी चीज़, तो उस राजा को बोला जाएगा कि आप इसे सब कैसे होने दे रहे हैं, ये उल्टी सीधी चीज़ कैसे फैलने दे रहे हैं। या अगर किसी रिलीजन के खिलाफ लिखा जाएगा तो उसको तो बोला ही जाएगा जो लिख रहा है, जो आर्टिस्ट है, यहाँ तक कि उसको भी बोला जाएगा जो वो रिलीजन का मेन हेड है, चर्च है, चर्च के जो फादर्स हैं, उनको बोला जाएगा कि आप कैसे ये बर्दाश्त कर रहे हैं कि कोई भी हमारे बिलीफ के खिलाफ उल्टा सीधा लिख रहा है। और यही हुआ। 1517 में रिलीजियस रिफॉर्मर मार्टिन लूथर ने 95 थीसिस लिखे। क्या लिखे? 95 थीसिस, जिसमें उन्होंने क्रिटिसाइज किया रोमन कैथोलिक चर्च को। अब ये क्या है? देखो, कैथोलिक चर्च का टाइप है रोमन कैथोलिक चर्च, उसके कई रूल्स थे, तो उसके रूल्स के खिलाफ इन्होंने लिखा। मार्टिन लूथर ने कई चीज़ें चैलेंज की और जाकर चर्च के दीवार पे चिपका दिया विटनबर्ग में और बोला कि इस पे डिबेट करे चर्च। उसमें बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई थी और ये पूरी की पूरी राइटिंग उनकी बहुत ज़्यादा मात्रा में रेप्लिकेट हो गई, रिप्रोड्यूस हो गई, यानी कि डुप्लीकेट हो गई, बहुत सारी कॉपीज बन गई, कई लोग पढ़ने लग गए और चर्च में ही एक डिवीज़न आ गया और बन गया The Protestant Reformation.
ये क्या है? Protestant Reformation एक मूवमेंट है जो रिफॉर्म करने के लिए था कैथोलिक चर्च को, जो डोमिनेट किया जाता था रोम के द्वारा। यानी कि देखो, जो कैथोलिक चर्च है जहाँ पे लोग जाके प्रेयर वेयर करते हैं, वो रोमन लोग, रोम के लोग डोमिनेट करते थे, अपना रूल बनाते थे। तो मार्टिन लूथर ने अपने एक पूरी बुक लिख दी, 95 थीसिस लिख दिए, जिसमें उन्होंने उसको क्रिटिसाइज किया उस चीज़ को, और एक पूरी की पूरी रिवॉल्यूशन, एक पूरा का पूरा ग्रुप अपना स्टार्ट कर दिया, मूवमेंट स्टार्ट कर दिया, जिसको बोला गया Protestant Reformation. इसकी डेफिनेशन रहेगी अ सिक्सटीन सेंचुरी मूवमेंट, कि सिक्सटीन सेंचुरी का एक movement to reform the Catholic church dominated by the Rome. जो कैथोलिक चर्च को रिफॉर्म करने के लिए था, उनके रूल्स को रिवाइज करने के लिए, बदलने के लिए था, जो डोमिनेट कौन करता था? रोम के लोग। और इसको लीड कौन कर रहे थे एक तरीके से? मार्टिन लूथर किंग, जिन्होंने एक इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दिया जो आ सकता है कभी कभी पूछ के कि हु सेड दिस, कि printing is the ultimate gift of God and the greatest one. ये मार्टिन लूथर किंग ने बोला था कि printing is the ultimate gift of God and the greatest word and the greatest one, कि प्रिंटिंग अल्टीमेट गिफ्ट है गॉड का और एक बहुत बड़ा गिफ्ट है। अब इसके बाद जो ये रिफॉर्मेशन देखने को मिला, लोगों में रिवॉल्यूशन देखने को मिली, ये किसकी वजह से आई? print की वजह से आई। तो print की वजह से काफ़ी चीज़ें हुई, काफ़ी लोग, अब क्या होंगे इससे, इससे काफ़ी लोग के व्यूज़ मैच नहीं होंगे, तो कॉन्फ्लिक्ट होगा। यही कॉन्फ्लिक्ट हमें देखने को मिलता है इटली में। इटली में मेनोचियो नाम का एक मिलर रहता है। मिलर कौन? जो मिल्स में वर्क करते हैं। वो क्या करता है? वो बुक्स पढ़ना स्टार्ट करता है और बुक्स पढ़ता है, वो बाइबल पढ़ता है, लेकिन वो बाइबल के मैसेज को अपने हिसाब से री इंटरप्रेट करता है, यानी अपने हिसाब से समझता है और एक नया पॉइंट ऑफ व्यू बनाता है भगवान के लिए, गॉड के लिए। जो पॉइंट ऑफ व्यू उसका खुद का जो पॉइंट ऑफ व्यू बनता है, ये बिल्कुल अगेंस्ट में रहता है किसके? रोमन कैथोलिक चर्च के। अब फिर से रोमन कैथोलिक चर्च के खिलाफ एक आदमी खड़ा हो रहा था, तो उन्होंने क्या किया, रोमन कैथोलिक चर्च के जो लोग थे, चर्च के जो लोग थे, उन्होंने क्या किया कि इंक्विजिशन स्टार्ट किया। क्या किया स्टार्ट? इंक्विजिशन। इंक्विजिशन का मतलब कि कोर्ट उस टाइम पे क्या करता था कि आइडेंटिफाई करता था कि कौन उनके खिलाफ उल्टे सीधे आइडियाज स्प्रेड कर रहा है और उसके खिलाफ एक्शन लेता था। और इन्हीं उल्टे सीधे आइडियाज को बोला जाता था हेरेटिकल आइडियाज। क्या? हेरेटिकल आइडियाज। हेरेटिकल की डेफिनेशन दी हुई तुम्हारी बुक में कि beliefs which do not follow the accepted teachings of church, यानी कि ऐसे बिलीफ्स जो चर्च की टीचिंग्स के अगेंस्ट में हो। तो उसके, उसको देखा जाता था कि कौन ऐसी उल्टी सीधी चीज़ों को फैला रहा है जो हमारे चर्च के रूल्स के या चर्च के बिलीफ्स के अगेंस्ट है, और उसको फिर सजा दी जाती थी। यही होता है ये इटली के मिलर के साथ, जो मिल में वर्क करता था, कौन था वो? मेनोचियो। अब मेनोकियो को क्या किया जाता है? पकड़ा जाता है, दो बार पकड़ा जाता है और आखिर में अल्टीमेटली एग्जीक्यूट कर दिया जाता है, यानी कि फांसी के फंदे पे चढ़ा जाता है। और उस दिन के बाद से, उसके बाद से जो रोमन चर्च था, एक पूरा का पूरा इंडेक्स बना लेता है, पूरा का पूरा इंडेक्स बनाना चालू कर देता है, यानी कि पूरी डायरी मेंटेन करना स्टार्ट कर देता है प्रोहिबिटेड बुक्स की। कौन सी बुक्स की? प्रोहिबिटेड बुक्स की 1558 से, कि कुछ कुछ बुक्स बैन रहेंगी, उनके साइड से वो बुक्स नहीं आनी चाहिए। और ये एक इमेज दिखाई जा रही है यहाँ पर, इसमें दिखाया गया है प्रिंटिंग के लिए जो फियर था, लोग कितना डर रहे थे प्रिंटिंग से, क्योंकि अभी मैंने बताया कि प्रिंटिंग की वजह से तो इतना लफड़ा हुआ, वहाँ मार्टिन लूथर किंग कुछ पब्लिश कर रहे थे, यहाँ पर इसने कुछ अपने व्यूज़ रखने की कोशिश की तो इसको आखिर में फांसी पे फंदे पे चढ़ा दिया गया। और एक यहाँ पर इमेज तुम्हें और देखने मिल जाएगी जहाँ पर दिखाया जा रहा है कि कैसे वहाँ पर गॉडेस को दिखाया जा रहा है, भगवान लोग को दिखाया जा रहा है print में, यानी कि print और रिलीजन का कितना अच्छा रिलेशन था ये वहाँ पर दिखाया जा रहा है। आगे बढ़ते हैं चैप्टर के फोर्थ टॉपिक पे, the reading mania. The reading mania का मतलब है कि कैसे नए लोग बिल्कुल पढ़ना स्टार्ट कर दिए थे। जैसे हमने पहले देखा कि लोग तो सिर्फ सुन रहे थे क्योंकि ज़्यादा पढ़े लिखे लोग थे नहीं, तो कैसे अब सबके सब लोग धीरे धीरे एटीन सेंचुरी खत्म होते होते कई लोग पढ़ना लिखना स्टार्ट कर दिए। कैसे? क्योंकि एटीन सेंचुरी खत्म होते होते तक यूरोप का लिटरेसी रेट पहुंच गया था 60 टू 80 परसेंट, जो बहुत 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 ज़्यादा होता है। और ये पॉसिबल हुआ क्योंकि वहाँ के जो चर्चेस थे उन्होंने गांव-गांव में जा जा के स्कूल्स वगैरह सेट किए और यहाँ तक कि किसानों और आर्टिसंस को सबको पढ़ाया लिखाया। अब इसके बाद एक बिल्कुल नए लोग आ गए थे पढ़ने लिखने के लिए। इसके लिए तुम्हें लिखने होंगे पांच points. First point, book sellers employed peddlers who roamed around the villages carrying little books for sale. कि जो बुक सेलर्स थे उन्होंने पेडलर्स को एम्प्लॉय कर दिया, यानी कि एक ऐसे लोग को एम्प्लॉय किया जिनको पेडलर्स बोला जाता था, जिनका काम होता था कि गांव-गांव में घूमो और बुक्स बेचो। तो जब ज़्यादा ज़्यादा सेल होगी, ज़्यादा लोग पढ़ेंगे भी खरीद के। अब इसमें बड़ी कॉमन बुक्स होती थी जो सब लोग पढ़ पाए, जैसे एल्मैनक या फिर रिचुअल कैलेंडर। एल्मैनक को क्या बोलते हैं? रिचुअल कैलेंडर। अरे जो हमारे घरों में होते हैं ना पंचांग, जिसमें लिखा होता है कि कब फुल मून होगा, कब नहीं होगा, कब कौन सा त्यौहार पड़ेगा, तो ये सब सब लोग रखते हैं और सब लोग रीड करते हैं। और बल्लाड्स, फोक टेल्स, ये सब मैंने बता ही दिया, उस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर था। Point two, other forms of reading matter largely for entertainment began to reach ordinary readers as well. कि जो नॉर्मल लोग थे एंटरटेनमेंट के ही पर्पज से काफ़ी सारा रीडिंग मैटर पढ़ने लग गए थे। तीसरा point, in England penny chap books were carried by petty peddlers known as chapmen and sold for a penny so that even poor could buy them. England में क्या हुआ, पेनी चैप बुक्स, चैप बुक का क्या मतलब है? ऐसी बुक जो बहुत छोटी होती हैं, पॉकेट साइज की बुक होती हैं। अब इसको कौन बेचता था? पेटी पेडलर्स। कौन? पेटी पेडलर्स। जो पेडलर्स इधर उधर ट्रैवल करके बुक्स बेचते थे, चैप बुक्स बेचते थे, उन्हें क्या नाम दिया गया? चैपमैन। जो चैप बुक बेच रहा था, यानी कि छोटी साइजेस की बुक बेच रहा था, जो सस्ती आती थी, सिर्फ एक पेनी की आती थी उस टाइम की करेंसी सिर्फ एक पेनी की आती थी, उसको बोला गया चैप बुक। और उसको जो घूम घूम के बेच रहा था उसको बोला गया, उस आदमी को बोला गया चैपमैन। और इससे क्या हुआ, इसके सर्कुलेशन से ये हुआ कि चैप बुक्स एक ही पेनी की थी, तो गरीब लोग भी आराम से पढ़ पा रहे थे। फोर्थ पॉइंट, ये तो इंग्लैंड का एग्जाम्पल है, फ्रांस पर जाते हैं। In France were the Bibliothèque Bleue, which were low price small books printed on the poor quality paper and bound in cheap blue covers. वहां पर भी एक ऐसी ही बुक आई जो बहुत ही लो प्राइस थी, छोटी छोटी सी बुक्स थी और पुअर क्वालिटी के पेपर पे थी, बट मैटर ये है कि सस्ता था, चीप ब्लू कवर्स में लगा के इसको बेचा जाता था ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में लोग पढ़ पाएँ, सब लोग इसको अफोर्ड कर पाएँ। Fifth point, there were the romances printed on 4 to 6 pages and the more substantial histories which were stories about the past. कि सिर्फ यही सब बुक्स नहीं थी, एंटरटेनमेंट या फिर चैप बुक, पेनी बुक, ये सब के अलावा भी था एक चीज़ जो क्या था, romances printed on 4 to 6 pages, 4 से 6 पन्नों में print किया जाता था। और हिस्टोरिक्स भी थी, यानी कि हिस्ट्रीज के बारे में भी दी हुई थी चीज़ें जो लोग इधर उधर घूम कर बेचते थे और वो काफ़ी बिकती थी उस टाइम पर। अब इसके बाद जब अलग-अलग चीज़ें print होने लग गई तो न्यूज़पेपर और जर्नल्स भी आने लग गए, जिसमें काफ़ी इंफॉर्मेशन रहती थी वॉर्स के बारे में, ट्रेड के बारे में, यहाँ तक कि डेवलपमेंट के बारे में कि उस कंट्री में ये डेवलपमेंट हो रहा है, यहाँ पर ये डेवलपमेंट हो रहा है, लोगों को मालूम पड़ने लग गया इधर उधर की चीज़ें। और एंशिएंट टेक्स्ट, साइंटिफिक टेक्स्ट, हर एक चीज़ print होने लग गया। यहाँ तक कि इसाक न्यूटन ने, जो हम सब जानते हैं, जिनके ऊपर सेब गिरा और उन्होंने इन्वेंट कर दिया क्या, ग्रेविटेशन, उन्होंने भी अपनी शुरू शुरू की जो डिस्कवरीज थी उनको print करना चालू किया। अब उस उनकी रीडिंग कई लोग पढ़ते थे तो वो लोग इन्फ्लुएंस होते थे। अब एक चीज़ देखने मिली कि कई लोग जो print फैला रहे थे, इससे डिस्पोटिज्म कहीं ना कहीं खत्म हो रहा था। डिस्पोटिज्म क्या है? डिस्पोटिज्म की डेफिनेशन होगी a system of governance in which absolute power is exercised by an individual unregulated by legal and constitutional checks. Despotism का मतलब तानाशाही यार, कि जहां पर ऐसे सिस्टम का गवर्नमेंट हो, ऐसा गवर्नमेंट हो, ऐसा गवर्नमेंट का सिस्टम हो जहां पर सारी की सारी पावर एक ही आदमी को ले जाकर दे दो और जिसका कोई चेक ना होता हो, कोई लीगल रूल ना हो, कोई लॉजिक ना हो। तो अब उस टाइम पर तो ऐसे ही चलता था, राजा महाराजा के पास सारी पावर होती थी। तो Louis Sebastian, Louis Sebastian Mercier एक नोवेलिस्ट थे एटीन सेंचुरी के, जिन्होंने क्या बोला था, इनका भी एक स्टेटमेंट है, याद रखना, कभी-कभी आ सकता है कि ये स्टेटमेंट किसने बोला था। तो एक स्टेटमेंट मैंने पहले बता दिया मार्टिन लूथर किंग का, अब एक स्टेटमेंट इनका है कि the printing press is the most powerful engine of progress and public opinion is the force that will sweep despotism away.
कि Printing Press बहुत पावरफुल इंजन है प्रोग्रेस का, इससे प्रोग्रेस होगी। और पब्लिक ओपिनियन जो है, जो ये प्रेस की चीज़ें प्रिंटेड मटेरियल पढ़ के जो पब्लिक ओपिनियन बनेगा, ये फोर्स रहेगा जो डिस्पोटिज्म को उड़ा देगा, डिस्पोटिज्म का सफाया कर देगा, यानी कि तानाशाही का, अपनी मर्जी चलाने का सफाया कर देगा। क्या ये सच में होता है? ये देखने से पहले एक और स्टेटमेंट देख लेते हैं। मर्सियर ने बोला था कि tremble therefore tyrants of the world, tremble before the virtual writer. Tremble यानी कि कांपो, टायरेंट्स यानी कि तानाशाह, जो वर्ल्ड के बड़े-बड़े तानाशाह हैं वो कांपो, और अब कांप रहे हैं किसके ऊपर? बिफोर द वर्चुअल राइटर, कि एक राइटर के लिए उन्हें कांपना पड़ रहा है। प्रिंटेड मटेरियल की वजह से उन्हें कांप उठे हैं, प्रिंटेड मटेरियल से इतना वो डर गए कि वो कांप रहे हैं। क्या इतना इंपैक्ट पड़ा था बड़े-बड़े वर्ल्ड के लीडर्स पे print का? ये देखते हैं। हाँ, कई लोगों का मानना है कि फ्रेंच रिवॉल्यूशन जो हुई ना, फ्रेंच रिवॉल्यूशन में क्या हुआ था, पावर ट्रांसफर हुई थी ना मोनार्की से पब्लिक पे। ये पूरा ट्रांसफर, ये पूरा फ्रेंच रिवॉल्यूशन print के ही वजह से हुआ था। इसके लिए हैं अपने पास तीन पॉइंट्स। पहला point, print popularise the ideas of enlightenment thinkers. Print popularise the ideas of the enlightenment thinkers, यानी कि जो अब चीज़ें लिखी जा रही थी ना, उसमें कई सारी ऐसी चीज़ें भी थी, ऐसी कई सारी राइटिंग्स थी जो, जो चले आ रहा ट्रेडिशन था, चला आ रहा जो सुपरस्टिशन था, अंधविश्वास था, डिस्पोटिज्म, यानी कि ऐसा रूल जहां पर सिर्फ एक आदमी की सुनो, अंधा कानून हो बेसिकली, उसको रीजन से वहां पर क्रिटिसाइज करते थे, पूछते थे कि इसके पीछे रीजन क्या है। हर चीज को रैशनैलिटी से देखने लग गए थे लोग, हर चीज को जज करने लग गए थे। यहां तक कि उन्होंने चर्च तक को नहीं छोड़ा था, जो उस टाइम की सबसे सेक्रेड, होली, या फिर मैं बोलूं सबसे ज्यादा रिस्पेक्टेड चीज थी, उसके खिलाफ भी लोगों ने लिखा, जो पहले हमने देखा। तो चर्च के बिलीफ्स को भी लोग चैलेंज कर रहे थे। Then point number two, print created a new culture of dialogue and debate. Print की वजह से एक नया कल्चर आ गया था डायलॉग करने का, डिबेट करने का, हर एक चीज क्वेश्चन करने का, पूछने का कि क्या ये चीज सही भी है। All the values, norms and institutionals were revalued and discussed by public that had become aware of power of reason. कि जितने भी नॉर्म्स थे, रूल्स थे हर एक इंस्टीट्यूशन के, उनको क्वेश्चन किया जाने लगा था, क्योंकि लोग अब अवेयर हो गए थे कि क्या सही है क्या गलत है। थर्ड पॉइंट है कि by the 1780s there was an outpouring of literature that mocked the royalty and criticized their morality. क्या मतलब है कि 1780s तक इतना ज़्यादा लिटरेचर बाहर आ चुका था, इतना लिटरेचर फैल चुका था, ऐसा लिटरेचर फैल चुका था जो मजाक उड़ाता था रॉयल्टी का, बड़े-बड़े लोगों का मजाक उड़ाता था और क्रिटिसाइज करता था उनको उनकी मोरालिटी के लिए, कि कहता था कि तुम क्या सोचते हो, इसका कोई पीछे कोई लॉजिक भी है। जैसे कि print में ही वो क्वेश्चन पूछने लग गए कि ये जो सोशल ऑर्डर है कि अमीर लोग एक इलाइट सेक्शन रहेगा, जो ये तीन सेक्शन बटा था ना उस टाइम पे वहाँ फ्रांस में, कि एरिस्टोक्रेसी, फिर उसके बाद पीसेंट्स, ये जो क्लासेस बटी थी, ये क्यों ऐसा सोशल ऑर्डर है, क्यों जो अमीर लोग हैं वो सारा प्लेजर एंजॉय करते हैं और गरीब लोग सारा का सारा झेलते हैं, सारी की सारी परेशानियां झेलते हैं, क्यों? ये सब के ऊपर भी प्रिंटिंग चालू हो गई। अब ये सब जब लोगों ने पढ़ा तो लोगों के अंदर जागरूकता है, उन्होंने समझा कि हाँ ये तो सच बात है, क्यों हम अभी तक इनका कानून मानते आ रहे थे, क्यों इनका रूल मानते आ रहे थे, हमें तो लॉजिकली देखना चाहिए सब चीज़ें। तो ये तीन पॉइंट्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं इस बात को सपोर्ट करने के लिए कि हाँ फ्रेंच रिवॉल्यूशन में कंट्रीब्यूशन है print का, print का ही कंट्रीब्यूशन है, क्योंकि print जब लोगों ने पढ़ा तो देखा कि हाँ हमारे साथ गलत हो रहा है। अब ये एक कार्टून है जिसमें दिखाया गया है nobility and common people before French revolution इस कार्टून में। अब हमें कैसे देखना चाहिए इसके ऊपर, हमारा क्या इस पर पॉइंट ऑफ व्यू होना चाहिए एज अ रीडर, कि हम देख रहे हैं तो हमें क्या सोचना चाहिए कि हाँ क्या पूरा का पूरा फ्रेंच रिवॉल्यूशन सिर्फ print ने करवा दिया था। तो देखो इसमें कोई डाउट नहीं है कि हाँ print की मदद से आइडियाज हेल्प, आइडियाज स्प्रेड हुए थे, आइडिया स्प्रेड हुए, लोग रॉयल्टी के खिलाफ स्प्रेड हुए, लेकिन ऐसा भी नहीं था कि सिर्फ रॉयल्टी के खिलाफ स्प्रेड किए। एक तरफ अगर ऐसे राइटर्स थे, एग्जाम्पल वोल्टायर और रॉसियू, ये दोनों राइटर्स थे जो मोनार्कियल और चर्च के प्रोपागेंडा को एक्सपोज करते थे, जो दिखाते थे, सच्चाई दिखाते थे लोगों को कि अंधविश्वास में मत जियो। तो उसके तरफ दूसरे लोग भी थे, जैसे कि चर्च भी थे, वो अपनी भी प्रिंटिंग निकाल रहे थे, वो अपनी प्रिंटिंग निकाल रहे थे अपने मैसेज को स्प्रेड करने के लिए। तो हर ग्रुप अपने मैसेज को स्प्रेड करने के लिए print का यूज कर रहा था। तो इसमें print का कोई डायरेक्टली कनेक्शन नहीं है कि print ने किसी एक का साथ दिया। print सिर्फ एक मीडियम था लोगों के थिंकिंग को ओपन करने का, लोगों की सोच को ओपन करने का। अब कौन इसका कैसे यूज कर रहा था वो डिपेंड करता था individual by individual, community by community. लेकिन print एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहा था लोगों की सोच को बदलने में, लोगों की सोच को खोलने में। हमने बुक को खोल के ख़त्म कर लिया है। इस चैप्टर का टॉपिक वन टू थ्री फोर। अब पांच टॉपिक्स और बचे हैं, बस उसमें बढ़ने से पहले एक बार देखते हैं कि इन चार में से सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन-कौन से बन सकते हैं। देखो सबसे पहले पूछा जाता है कैलीग्राफी क्या है, मैंने बता ही दिया कि ब्यूटीफुल और स्टाइलिश राइटिंग को कैलीग्राफी बोलते थे। और फिर यह भी बताया आगे कि जो भी लोग हैंड एंड हैंड एंड काम करते थे उनको क्या बोलते थे, स्क्राइब्स। फिर यह आ सकता है कि जापान में कौन सी सबसे पहली बुक थी, तो ओल्डेस्ट जापानीज बुक कौन सी थी, the Buddhist Diamond Sutra. Diamond Sutra नाम है, जिसके कुछ फीचर्स भी मैंने तुम्हें बताए थे। फिर अगला क्वेश्चन बन सकता है ये कि Gutenberg का जो फर्स्ट Printing Press था उसका पूरा का पूरा डेवलपमेंट के बारे में बताओ। तो पूरा बैकग्राउंड से बताना पड़ेगा कि कैसे Gutenberg जी कैसे कैसे बैकग्राउंड था। बताया था ना मैंने बैकग्राउंड कि उनका वाइन और ऑलिव का प्रेस था, पहला पॉइंट ये रहेगा। दूसरा पॉइंट कि उनको गोल्ड स्मिथ थे, वो बहुत अच्छे सुनार थे और लेड मोल्ड्स बनाने आता था। तो वहां से उन अपनी क्वालिटीज से उन्होंने बना लिया क्या, मेटल के कास्टिंग टाइप्स बना लिए, मेटल के कास्टिंग टाइप्स जिससे वो लेटर और अल्फ़ाबेट टाइप कर सकें या इम्प्रिंट कर सकें। ये बड़ा सा इमेज में देख रहे हो ना कैसा ये Gutenberg का Printing Press इतना बड़ा सा हैमर टाइप का ऐसे खींचा जा रहा है पकड़ के। तो इस तरह मेटल का पूरा का पूरा टाइप बना लिया था। और फिर लिख देना कि कैसे उन्होंने अपने सिस्टम को 1448 में बताया था, 18 साल लगा के परफेक्ट कर लिया और बाइबल बनाई, फर्स्ट बुक print की बाइबल, जिसकी 180 कॉपीज बनाई गई थी 3 साल लगा के। फिर उसके बाद ये शिफ्ट हुआ, जब ये शिफ्ट कौन लाया, Gutenberg ही तो लाए थे शिफ्ट हैंड प्रिंटिंग से, कौन सी प्रिंटिंग, मैकेनिकल प्रिंटिंग पे, और इसको Print Revolution बोला गया क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ईजी हो गया था वह उसके बाद print को करना, क्योंकि उस टाइम पे 180 कॉपी 3 साल में बनाना भी एक अच्छी स्पीड मानी जाती थी। फिर कैसे एक नई रीडिंग पब्लिक आई, इसके बारे में लिखना होगा। और नई रीडिंग पब्लिक के बारे में तुम लिख सकते हो 5 पॉइंट जो मैंने तुम्हें बताया भी था कैसे कैसे कि अलग-अलग तरीके की बुक्स आ गई थी। जैसे कि बुक सेलर्स ने पेडलर्स को अपॉइंट कर दिया था, एल्मैनेक्स और रिचुअल बुक बिक रही थी, पेनी चैप या चैप बुक्स बिक रही थी जो एक पेनी में बिकती थी, गरीब लोग भी अफोर्ड कर पाते थे, और अलग-अलग टाइप की बुक्स बिक रही थी। और फिर एक क्वेश्चन आ सकता है इंपॉर्टेंट कि कैसे इसके वजह से रिलीजियस डिबेट्स हुई print के वजह से, और लोग क्यों डरते थे print की वजह से, क्यों डरते थे कि कहीं अगर कंट्रोल नहीं रहेगा तो लोग कुछ भी print करेंगे, और कुछ भी print करेंगे तो print की लोगों में गलत इमेज बनेगी कि print निगेटिव चीज़ है, प्रिंटिंग का जो इन्वेंशन है वो निगेटिव चीज़ है, नई चीज़ जो आई है वो बहुत बेकार चीज़ है। और अगर कुछ भी print होगा तो वो जो आर्टिस्ट है जो print कर रहा है सिर्फ वो नहीं फंसेगा, बल्कि जो वहाँ का रूलर है, जो मोनार्क है, राजा है, लोग उससे कंप्लेन करेंगे कि आप कैसे अलाउ कर रहे हैं कि उल्टा सीधा कुछ भी print कर रहा है। देन इसके बाद एक सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है कि printculture और फ्रेंच रिवॉल्यूशन में क्या रिलेशन है। तो उसमें लिख देना 3 पॉइंट कि print नहीं पॉपुलराइज किया था आइडिया ऑफ एनलाइटमेंट थिंकर्स, कि लोगों को थिंकिंग बदल दी थी, लोगों की सोच बदल दी थी, क्योंकि लोग अब आर्ग्यू करने गए थे, आर्ग्यू करने लग गए थे, पुरानी बिलीव्स और सुपरस्टिशन को चैलेंज करने लग गए थे। फिर दूसरा पॉइंट कि print ने एक नया कल्चर ला दिया था डायलॉग और डिबेट का, लोग आपस में डिस्कस करने लग गए और डिबेट करने लग गए जो पुराने नॉर्म्स थे, पुराने रूल्स थे कि क्या ये रूल्स हम क्यों फॉलो कर रहे हैं, इसके खिलाफ लिखने लग गए, यहाँ तक कि चर्च के खिलाफ तक लिख डाला था। और तीसरा कि इसके बाद एक ऐसा लिटरेचर आया जो रॉयल्टी को मॉक करने लगा, यानी कि रॉयल्टी का मजाक उड़ाने लग गया था और क्रिटिसाइज करने लग गया मोरालिटी को कि कहाँ है आप लोग की मोरालिटी, कैसे आप लोग ये सोशल ऑर्डर बनाए हैं कि अमीर लोग ही सारा प्लेजर एंजॉय करें और गरीब लोग सारी कठिनाइयाँ, सारी परेशानियां झेलें। तो ये सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। एक एक क्वेश्चन का आंसर डिटेल में तुम्हें वर्कशीट में मिल जाएगा, जिसका लिंक पीडीएफ का डिस्क्रिप्शन में है या हमारी वेबसाइट padhle डॉट कॉम से जाकर डाउनलोड कर लेना। आगे बढ़ो टॉपिक फिफ्थ पे, The Nineteenth Century.
अब आते हैं टॉपिक फिफ्थ पे, The Nineteenth Century. और नाइनटीन सेंचुरी के आते ही लिटरेसी रेट यूरोप में काफी बढ़ जाता है, यानी कि ज्यादा लोग पढ़े लिखे हो जाते हैं। तो अब मेन, वुमेन, बच्चे ऑलमोस्ट सब पढ़े लिखे हो जाते हैं। अब बच्चे जब पढ़े लिखे हो गए तो बच्चों के लिए क्या प्रोड्यूस हो रहा था, प्रिंटिंग प्रेसेस में क्या बन रहा था बच्चों के लिए, इस पर आ सकता है 5 पॉइंट। क्योंकि प्राइमरी एजुकेशन कंपलसरी कर दी गई थी, इसलिए सब बच्चे पढ़े लिखे बन गए। और जब बच्चे पढ़े लिखे बन गए तो मार्केट के लिए वो एक इंपॉर्टेंट कंज्यूमर बन गए या ऑडियंस बन गए जिनके लिए प्रोड्यूस करना जरूरी था। तो उनके लिए क्या-क्या बनाया गया, इसके लिए हैं 5 पॉइंट्स, और पाँचों पॉइंट याद करने का एक सिंपल सा निमोनिक है, गोपूस। पुराने यार छोटे छोटे से बच्चे को प्यार से हम बोलते हैं ना गोपू, तो कई सारे बच्चे हैं। गोपूस, G O P U S. G से है the Grimm brothers in Germany spent years collecting traditional folk tales from peasants and publish them as a collection in 1812। कि पहले पीसेंट से फोक टेल्स यानी कि पुरानी कहानियां किससे जमा किए और उसको एडिट वगैरह करके print कर दिया एज अ कलेक्शन इन 1812। किसने किया था ये? ग्रिम ब्रदर्स ने। ग्रिम ब्रदर्स स्पेशली बच्चों के लिए ही पब्लिश करते थे। Then G O P U S, तो सेकेंड पॉइंट है ओ, और ओ से है ओल्ड फेरी टेल्स, यानी ये बताया ना कि ग्रिम ब्रदर्स ने पुरानी फेरी टेल्स को ही पब्लिश किया, तो पूरा ऐसा नहीं कि सिर्फ पुरानी, नई चीजें भी पब्लिश हो रही थी। तो old fairy tales as well as new works such as folk tales were also published. तो जी ओ, अब आते हैं पी पर। पी से है यार a children's press devoted to literature for children alone was set up in France in 1857. 1857 जब India में हुआ था रिवॉल्ट, तो उस टाइम पे फ्रांस में क्या कराया गया था, चिल्ड्रंस के लिए एक अलग से प्रेस डिवोट कर दिया गया था। तो पी से याद रखना प्रेस। फिर जी ओ पी यू, यू से रहेगा अनसूटेबल। यार देखो बच्चे हैं, अंडर 18 वाले बच्चे हैं, एडल्ट नहीं है, तो उनके लिए जो भी अनसूटेबल चीज़ थी उसको हटा देता था। Anything that was considered unsuitable for children और would appear vulgar to the elites was not included in the published version. बच्चों के लिए जो भी पब्लिश किया जाता था उसमें ऐसी वल्गर चीज़ें या उल्टी फुल्टी रागनी एम एम एस टाइप चीज़ें नहीं डाली जाती थी। जी ओ पी यू गोपू एस, गोपूस। एस से क्या मतलब है? एस से मतलब है कि school text books became critical for the publishing industry. Production of school text books became critical for the publishing industry. अब जब प्राइमरी एजुकेशन कंपलसरी कर दी गई, जब प्राइमरी एजुकेशन कंपलसरी कर दी गई तो स्कूल टेक्स्ट बुक तो चाहिए ना, तभी तो बच्चे पढ़ेंगे। तो स्कूल टेक्स्ट बुक का प्रोडक्शन भी कंपलसरी कर दिया गया। ये थे 5 पॉइंट चिल्ड्रन के ऊपर। अब मेन और वर्कर्स तो पहले से ही लिटरेट हो रहे थे हर जगह पे, चिल्ड्रन लिटरेट हो रहे हैं, तो वुमेन भी लिटरेट हो रही थी। और वुमेन सिर्फ एज अ रीडर नहीं बल्कि एज राइटर भी ग्रो हो रही थी, कई जगह पे वुमेन लिख भी रही थी। तो पेनी मैगजीन्स बनाने लग गए सब लोग वुमेन के लिए। Penny magazines were specially meant for women as were manuals teaching proper behaviour and housekeeping.
उस पेनी मैगजीन्स में होता क्या था, देखो ये फिगर दिया हुआ है तुम्हारी बुक में। इस पेनी मैगजीन्स में, छोटी सी मैगजीन में इमेजेस के थ्रू दिखाया गया है कि एक वुमेन को क्या-क्या करना चाहिए, प्रॉपर हाउस कीपिंग कैसे करना चाहिए और प्रॉपर बिहेवियर कैसे करना चाहिए। Second, when novels began to be written in nineteen century, women were seen as important readers. जब नोवेल्स लिखी जाने लगी तो वुमेन को इंपॉर्टेंट रीडर समझे जाने लगा, क्योंकि नोवेल्स में फिक्शन होता था, स्टोरी होता था, इमोशनल चीज़ें होती थी जो वुमेन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट से पढ़ती थी। थर्ड पॉइंट कि some of the best known novelist were women. कई सारी नोवेलिस्ट जो खुद नोवेल लिखती हैं, राइटर्स, वो खुद वुमेन थी यार। Jane Austen, Bronte sisters and George Eliot, ये तीन एग्जाम्पल है। अब वुमेन आगे बढ़ रही थी, सब आगे बढ़ रहे थे, लिटरेसी रेट आगे बढ़ रहा था, तो एक और चीज़ आगे बढ़ेगी ना, जब ज़्यादा print करने जा रहा है तो print टेक्नोलॉजी भी आगे बढ़ेगी। फर्दर आगे क्या-क्या इनोवेशन हुए इसके बारे में पांच पॉइंट बड़े इंपॉर्टेंट रहेंगे, जिसको याद करने के लिए हम इमेजिन करते हैं कि एक अमीर बाप का बेटा है, वो अपने पापा से कह रहा है कि मुझे चाहिए ऑफ इलेक्ट्रिक फोटोज, यानी कि उस जमाने में बहुत पहले उसके अमीर पापा ने उसे दिलाया एक फोटोग्राफ खींचने का कैमरा। वो कैमरा ऐसे फोटोज खींचता है जिसको इलेक्ट्रिसिटी में कनेक्ट करो, यानी कि इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करो, प्लग इन करो, तभी वो कैमरा वर्क करता है। अब वो बेटा कह रहा है, डिमांड कर रहा है कि मुझे ऐसा कैमरा चाहिए जो ऑफ इलेक्ट्रिक फोटोज खींचे, इलेक्ट्रिसिटी के बिना भी। तो इस तरह से इमेजिन करके याद कर लो सिर्फ ये लाइन कि मुझे चाहिए ऑफ इलेक्ट्रिक फोटोज और मुझे चाहिए से एम और सी निकाल लो, ऑफ इलेक्ट्रिक फोटोज बिल्कुल वैसे ही रहेगा। देखो क्या क्या हुआ, M C off electric photos. M से याद रखो, the press came to be made out of metal. By the late eighteen century the press came to be made out of metal. कि एटीन सेंचुरी के लेट एटीन सेंचुरी तक प्रेस पूरा का पूरा मेटल का बना दिया गया, एम से मेटल हो गया। फिर एम सी, सी से याद रखो by the mid nineteen century, देखो लेट एटीन सेंचुरी तक मेटल का हो गया, फिर मिड नाइनटीन सेंचुरी स्टार्ट से मिड तक क्या हो गया, रिचर्ड एम हो, न्यूयॉर्क के थे ये रिचर्ड एम हो, इन्होंने पूरा का पूरा सिस्टम परफेक्ट कर दिया, had perfected the power driven cylindrical presses. C से सिलिंड्रिकल प्रेसेस, एम सी। देखो पहले मेटल प्रेस बन गए, फिर उसके बाद सिलिंड्रिकल प्रेस बने, किसके द्वारा, रिचर्ड एम हो के द्वारा, न्यूयॉर्क के थे वो। देन एम सी के बाद क्या था, ऑफ इलेक्ट्रिक फोटोज। तो ऑफ से क्या रखना है कि in the late nineteen century, अभी हमने बात की लेट एटीन्थ, फिर अर्ली नाइनटीन्थ या मिड नाइनटीन्थ, फिर लेट नाइनटीन सेंचुरी आते आते offset press were developed which could print up to six colours at a time. नई टेक्नोलॉजी आ गई, ऑफसेट प्रेस बन गए जो एक बार में छह कलर print कर सकती थी। ये याद कराना, मुझे चाहिए ऑफ इलेक्ट्रिक प्रेस, तो एम से मेटल, चाहिए से सी से हो जाएगा तुम्हारा सिलिंड्रिकल प्रेसेस, और फिर ऑफ से क्या हो जाएगा, ऑफसेट प्रेसेस, फिर इलेक्ट्रिक फोटोज से रहेगा अपना अगला पॉइंट। इलेक्ट्रिक से अगला पॉइंट यही है यार कि from the turn of twenty century, यानी कि ट्वेंटी सेंचुरी जैसे शुरू हुई, electrically operated presses accelerated printing operations, यानी कि फिर इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड प्रेस आने लग गए। और फिर लास्ट में कौन सी टेक्नोलॉजी आई, मुझे चाहिए ऑफ इलेक्ट्रिक फोटोज, जिससे याद रखना है लास्ट पॉइंट जो है, plates became better, automatic paper reels and photo electric controls of the colour register were introduced. तो पांच चेंजेस अलग अलग क्या है, इसको हम रखना है एक लाइन से याद। मुझे चाहिए of electric photos, M C of electric photos. M से मेटल पहले था, फिर सी से तुम्हारा आ गया सिलिंड्रिकल प्रेस, फिर ऑफ से ऑफसेट प्रेस, जो क्या करता था ऑफसेट प्रेस छह कलर एक टाइम पे print करता था। फिर इलेक्ट्रिक प्रेस आ गया, इलेक्ट्रिक प्रेस से काफी काम फास्ट हो गया। और उसके बाद एंड में आता है तुम्हारा फोटो से फोटो इलेक्ट्रिक कंट्रोल कलर के ऊपर, photo electric controls of the colour register were introduced. तो ये सारे थे जितने भी इनोवेशन हुए। अब इसके बाद एक चीज, इनोवेशन सिर्फ प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी में नहीं हुई, दूसरी चीज ये हुई कि इनोवेशन हो गई print करने के तरीके में कि क्या print किया जा रहा है, ठीक है, क्या print किया जा रहा है, कि कैसे print को इंटरेस्टिंग बनाना है। टेक्नोलॉजी तो बढ़ रही है बट कंटेंट भी तो चाहिए बढ़िया। उसके लिए क्या किया गया, nineteen century periodical serialised important novels which gave birth to a particular way of writing novels. देखो नाइनटीन सेंचुरी में जो पीरियोडिकल्स आ रहे थे उसको सीरियलाइज कर दिया गया, यानी कि एपिसोडिक्स निकालने लग गए कि एक ये हुआ एक नोवेल में, दूसरे पार्ट में ये होगा, तीसरे पार्ट में ये होगा, जिससे इंटरेस्ट बढ़ने लग गया। और इंग्लैंड में नाइनटीन ट्वेंटीज़ में एक बिल्कुल चीप सीरीज लॉन्च की गई, सस्ती सीरीज, जिसको बोला गया शिलिंग सीरीज, और डस्ट कवर या फिर बुक जैकेट का यूज हुआ ट्वेंटी सेंचुरी में। फिर उसके बाद जब ग्रेट डिप्रेशन आता है नाइनटीन थर्टीज़ में, जो हमने पढ़ रखा है मेकिंग ऑफ ग्लोबल वर्ल्ड वाले चैप्टर में बिल्कुल एनिमेटेड तरीके से यार, वहाँ पर हमने देखा था ना कि कितनी तकलीफ होती है यूरोप के लोगों को, पैसा बिल्कुल गिर जाता है, किसी के पास पैसा नहीं बचता, तो print में भी पैसा नहीं बचता। तो अब वहाँ पर सस्टेन करने के लिए, to sustain buying during great depression nineteen thirties, they brought out cheap paper back edition, सस्ते पेपर बैक एडिशन ला दिए कि जिनके पास पैसे बचे हैं वो खरीद सकें। और हम आगे बढ़ते हैं next topic, topic six, India and the world of print पे, कि India में क्या हाल चल रहा था print का। देखो मैन्यूस्क्रिप्ट्स India में बहुत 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 पहले से थे। अब ये मैन्यूस्क्रिप्ट्स क्या होते हैं? मैन्यूस्क्रिप्ट्स यार टाइप्ड या फिर हैंड रिटन मटेरियल होता है जिसको print ना किया गया हो, जो बिल्कुल ओरिजिनल फॉर्म में हो। तो वैसे ओरिजिनल फॉर्म में बहुत पहले से India में काफ़ी हैंड रिटन मैन्यूस्क्रिप्ट्स एग्जिस्ट करते थे अलग अलग लैंग्वेज में। संस्कृत थे, अरबिक थे, पर्शियन थे, सारे और अलग अलग लैंग्वेजेस में थे, वर्नाकुलर लैंग्वेजेस थे। वर्नाकुलर का मतलब लोकल लैंग्वेजेस थे, जैसे Tamil, Kannada and every language that existed in India back then. अब मैन्यूस्क्रिप्ट्स उस टाइम तक तो प्रोड्यूस हो रहे थे, बट उसके बाद उनको आगे नहीं ले जाया पाया गया। क्यों? तीन रीजन थे। पहला, they were highly expensive and fragile, बहुत महंगे थे और फ्रेजाइल थे। दूसरा, they had to be handled carefully, क्योंकि मैन्यूस्क्रिप्ट्स थे वो उस टाइम के मटेरियल थे, उस टाइम के डॉक्यूमेंट्स थे, आज की तरह बिल्कुल पेज पे नहीं लिखे हुए थे। उस टाइम पर कभी वुडन पल्प पे लिखे होते थे या फिर कहीं प्लांट पे, ऐसी ऐसी जगह पे लीव्स पे लिखे होते थे। तो अब उनको प्रिजर्व करना काफ़ी मुश्किल था और उनको कहीं ले जाना काफ़ी मुश्किल था। पहला कि वो बहुत एक्सपेंसिव थे, फ्रेजाइल थे। दूसरा, they had to be handled carefully. और तीसरा, they could not be read easily as the script was written in different styles. Hand written थे तो अलग अलग स्टाइल्स में थे, तो सब लोग उसको पढ़ नहीं सकते थे। एग्जाम्पल है ये पेजेस फ्रॉम द ऋग्वेदा, देखो कैसे वुडन पल्प पे लिखा गया है और हैंड रिटन लिखा गया है। अब print कैसे India में आता है पूरा का पूरा हमें ये सीरीज देखना है, और इसको भी याद करने के लिए हमारे पास है एक mnemonic, print comes to India, यह टॉपिक का नाम। तो print India में कैसे आता है? पी से print, आई से India, तो पी और आई लिख दो, print, पी से आई, India में आ गया print. अब बीच में लिखो पी और आई के, A B C D E का सिर्फ सी डी ई, यानी कि P C D E I. देखो इससे कैसे याद करेंगे। सबसे पहला पी कि Portuguese missionaries in the mid sixteenth century first came to Goa and Jesuit priest learned Konkani and printed several tracts. कि पोर्टुगीज मिशनरीज आते हैं मिड सिक्सटीन सेंचुरी में गोवा में, और वहां पर जीसूट प्रीस्ट यानी कि उस टाइम के पंडित वगैरह उस पोर्टुगीज लोगों के, वहां पे कोंकणी लैंग्वेज सीखते हैं और कई सारी चीजें पब्लिश करते हैं। तो ये हो गया पी से पॉइंट। फिर मैंने क्या बोला, print comes to India, P I, बीच में ए बी सी डी का लिख दो सी डी ई, तो पी के बाद जंप मारो सी पे। सी से क्या पॉइंट है? Catholic priest printed the first Tamil book in 1579 at Cochin. क्या? Catholic priest printed the first Tamil book in 1579 at Cochin, यानी कि कैथोलिक प्रीस्ट जो कैथोलिक चर्चेस के पुजारी होते हैं, उसके पुजारियों ने print की पहली तमिल बुक 1579 में कोचिन में, और 1713 में the first Malayalam book was printed by them. तो पहली तमिल बुक भी उन्होंने print की और पहली मलयालम बुक भी, किसने? कैथोलिक प्रीस्ट ने। फिर पी सी डी पे आ जाओ, डी, डी से है कि पोर्टुगीज मिशनरीज को देख लिया, कैथोलिक को देख लिया, अब डी से आ जाओ डच पे। Dutch Protestant missionaries had printed 32 Tamil text, many of them translations of older works. कि डच प्रोटेस्टेंट मिशनरीज ने 32 तमिल टेक्स्ट को print किया, उसमें से कई सारे पिछले वर्क के ट्रांसलेशंस थे तमिल लैंग्वेज में। फिर पी सी डी के बाद ई और आई दो पॉइंट बचते हैं। तो ई से है, देखो हम अलग अलग लैंग्वेजेस तो देख रहे हैं, पोर्टुगीज हो गया, कैथोलिक हो गया, तमिल वगैरह, कोंकणी, कन्नड़, क्योंकि कोंकणी में हुआ सबसे पहले। फिर उसके बाद ऑलमोस्ट 50 बुक्स print की गई थी कोंकणी में और कन्नड़ लैंग्वेजेस में। फिर कैथोलिक प्रिस्ट आए, उन्होंने तमिल में कर दी, मलयालम में कर दी, डच ने भी कर दी, फिर अलग अलग लैंग्वेजेस में तमिल में। इंग्लिश कहाँ है यार, क्योंकि यूरोप में तो हमेशा से इंग्लिश रूल करता है, उस टाइम पे यूरोप डोमिनेटिंग था, तो इंग्लिश किधर गया? तो याद रखना कि जेम्स ऑगस्टस हिकी नाम के एक एडिटर थे, उन्होंने बंगाल गैजेट को एडिट करना स्टार्ट किया था। वो एक वीकली मैगजीन थी और वही एक इंग्लिश एंटरप्राइज थी। क्या पॉइंट है? James Augustus Hicky began to edit the Bengal Gazette, a weekly magazine that was a private English enterprise. Fourth point हो गया ई। फिर लास्ट पॉइंट है P C D E I. I से है अपना पॉइंट कि Bengal Gazette was the first Indian newspaper to published by an Indian who was Gangadhar Bhattacharya. कौन? गंगाधर भट्टाचार्य, जो राजा राम मोहन रॉय के क्लोज फ्रेंड थे। तो गंगाधर भट्टाचार्य जी ने, वो सबसे पहले इंडियन थे जिन्होंने इंडियन न्यूज़पेपर पब्लिश किया, बंगाल गैजेट, जो एक वीकली न्यूज़पेपर था। Gangadhar Bhattacharya was the first Indian to publish Indian newspaper Bengal Gazette, which was a weekly. ये हो गए पाँच पॉइंट्स। अब बंगाल गैजेट, बंगाल गैजेट बहुत बार सुन रहे हो ना, तो सुनो, जेम्स ऑगस्टस हिकी ने क्या किया, बंगाल गैजेट को एडिट किया था, जो एक वीकली मैगजीन थी, अभी हमने देखा। तो वो प्राइवेट इंग्लिश एंटरप्राइज थी और खुद को बंगाल गैजेट अपने आप को कैसे डिफाइन करती थी? A commercial paper open to all but influenced by none. कि एक ऐसा कमर्शियल पेपर जो सबके लिए ओपन है, कोई भी पढ़ सकता है, बट किसी से भी इन्फ्लुएंस नहीं है। यानी कि हम बहुत ज़्यादा किसी से भी इन्फ्लुएंस नहीं है, हम किसी से भी डर के या किसी के लिए खबर नहीं छापते हैं, हम ओपन सबके लिए खबर छापते हैं, कोई भी पढ़ सकता है। और इतनी ओपन खबर छापने लग गए कि इन्होंने तो, हिकी ने कई सारे, जो इसके एडिटर थे ना ऑगस्टस हिकी, इन्होंने कई सारे एडवर्टीजमेंट भी किए, कई कुछ किया, लेकिन साथ में इन्होंने गलती ये कर दी कि इन्होंने कई सारे गॉसिप्स पब्लिश कर दी कंपनी के, ईस्ट इंडिया कंपनी के सीनियर ऑफिसर्स के बारे में जो इंडिया में उस टाइम पे थे। अब इससे देखा सीनियर लोगों ने और देखते ही उनकी जल गई, गुस्सा आ गए, और उस टाइम के गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग्स जी ने इनको परसिक्यूट कर दिया, फांसी पे चढ़ा दिया। तब इनकी कहानी खत्म और खत्म टॉपिक सिक्स। याद किया हमने print comes to India वाला पूरा का पूरा टॉपिक पाँच पॉइंट्स में P C D E I.
इस मेमोनिक से। आगे बढ़ते हैं topic seventh, religious reform and public debates. हमने पहले ही देख रखा है कि कैसे Religious Reforms print की वजह से आ रहे थे। जैसे कैथोलिक चर्च को लोगों ने सवाल करना शुरू कर दिया था, अलग से Protestant Reformation का ग्रुप बना लिया था। अब यहाँ पे India में क्या हो रहा था ये देखो। उस टाइम पर रिलीजियस मुद्दे पर कौन लिख रहे थे? राजा राम मोहन रॉय। उन्होंने अपनी बुक पब्लिश की थी संबद कौमुदी। क्या? संबद कौमुदी 1821 में। और हिंदू ऑर्थोडॉक्सी ने एक बुक पब्लिश की समाचार चंद्रिका, इनके अगेंस्ट में। इन्होंने पब्लिश किया संबुद कौमुदी 1821 में। तो हिंदू ऑर्थोडॉक्सी ने अपने आप को, हिंदू कंजर्वेटिव्स ने अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए, अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए बुक पब्लिश कर दी समाचार चंद्रिका इनके अपोजिट में। फिर 1822 में जस्ट एक साल बाद दो पर्शियन न्यूज़पेपर भी पब्लिश हुए, जम ई जबान नमा और शमशुल अखबार। यह आ जाता है एमसीक्यू में वन लाइनर में कि कौन से दो पर्शियन न्यूज़पेपर थे, तो जम ई जहां नामा और शमशुल अखबार। और उसी साल में एक गुजराती न्यूज़पेपर भी आया था India में, दी बॉम्बे समाचार। अब नॉर्थ India में चाहे कोई भी रिलीजन हो, चाहे वो हिंदू रिलीजन हो, चाहे वो मुस्लिम रिलीजन हो, दोनों रिलीजन के खिलाफ धीरे-धीरे लोगों ने लिखना स्टार्ट कर दिया था, क्योंकि दोनों रिलीजन में कई सारी चीज़ें ऐसी थी जो कॉमन लोगों को, उसी रिलीजन के ही लोगों को पसंद नहीं आती थी। जैसे कि अगर मुस्लिम रिलीजन में देखा जाए तो उस टाइम के जो उलमा थे, जो लीगल स्कॉलर थे इस्लाम के, या समझ लो कि उस टाइम के रिलीजियस हेड थे, जो स्पोक्स पर्सन थे उनके उलमा, वो काफ़ी ज़्यादा डरे हुए थे कि कहीं मुस्लिम डायनेस्टी ना कोलैप्स हो जाए, क्योंकि लोग उनसे क्वेश्चन पूछने लग गए थे, मुस्लिम के पर्सनल लॉस को चेंज करने की बात करने लग गए थे। और इसलिए उन्होंने क्या किया, कई सारी पब्लिश करवा दी फतवास। फतवास क्या होते हैं? यहाँ पे डेफिनेशन तुम्हारी बुक में है कि legal pronouncement on Islamic law usually given by a mufti, legal scholar, to clarify issue on which the law is uncertain. कि अगर कुछ भी अनसर्टेनिटी हो रही है तो उस पर कोई लीगल क्लैरिफिकेशन देने के लिए एक पूरा का पूरा लॉ पब्लिश करवा देना, वो कहते हैं फतवा। तो उन्होंने फतवा पब्लिश करवाया। अब किस चीज़ पे क्लैरिफिकेशन देने के लिए? यह बताने के लिए कि मुस्लिम रीडर कैसे अपने आप को रोज इस्लामिक लॉस के हिसाब से अपने आप को रेगुलेट कर सकते हैं, अपने अपने आप को चला सकते हैं, लाइफ फॉलो कर सकते हैं और इतने ज़्यादा अपोजिट व्यूज़ वाले लिटरेचर को नहीं पढ़ें। बट फिर भी उर्दू print ने कई सारी बैटल्स करवाई पब्लिक में, और यही हिंदी में भी हुआ, हिंदूज के साथ भी यही हुआ, जब अलग-अलग वर्नाकुलर लैंग्वेजेस यानी कि लोकल लैंग्वेजेस में print चालू हुआ। जैसे कि रामचरितमानस का फर्स्ट एडिशन तुलसीदास जी के द्वारा सिक्सटीन सेंचुरी में आया कलकत्ता में। अब मिड एटीन्थ सेंचुरी में जब सारे के सारे सस्ते एडिशन पूरे के पूरे इंडियन मार्केट में फैल गए तो एटीन एट्टीज़ में लखनऊ के नवल किशोर प्रेस ने और श्री वेंकटेश प्रेस ने बॉम्बे में कई सारी रिलीजियस टेक्स्ट को पब्लिश कर दिया। अब जिसके बाद कई सारे लोग आपस में बैठ के डिबेट करने लग गए। कई लोग रिलीजियस साइड्स के साथ थे, कई लोग रिलीजियस साइड के अगेंस्ट में थे, तो दोनों आपस में डिबेट करने लग गए और print ने सिर्फ और सिर्फ बहस नहीं करवाई आपस में, print ने एक दूसरे को कनेक्ट कर दिया कि नॉर्थ में क्या हो रहा है, साउथ में क्या हो रहा है, क्योंकि न्यूज़पेपर जो थे वो इन्फॉर्मेशन एक जगह की दूसरी जगह पे ले जा रहे थे, एक जगह की इन्फॉर्मेशन अब दूसरी जगह पर डिस्कस हो रही थी और पूरा का पूरा एक पैन India आइडेंटिटी बन रही थी, यानी कि पूरा India कनेक्टेड हमें दिख रहा था। अब एट्थ टॉपिक पे आ जाते हैं, New Forms of Publication. कि भाई अब ऑडियंस समझदार हो रही है तो उसको कुछ इंटरेस्टिंग देना पड़ेगा ना, उसको कुछ मसालेदार देना पड़ेगा। जैसे हम बोरिंग बॉलीवुड मूवीज से बोर हो रहे थे तो हम स्विच कर जाते हैं नेटफ्लिक्स पे और बाकी अलग प्लेटफॉर्म्स पे। तो अब इन्होंने भी कुछ अलग-अलग चीज़ें लॉन्च की, जैसे कि पहली चीज़ लॉन्च हुई visual images. Painters like Raja Ravi Varma produced images for mass circulation. क्या पॉइंट है पहला कि painters like Raja Ravi Varma produce images for mass circulation, क्योंकि इमेजेस काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो रही थी। जैसे राजा ऋतुध्वज दिखा रहे हैं इस पेंटिंग में, इस पेंटिंग में ये जो राजा है इनका नाम है राजा ऋतुध्वज, जो तुमसे नहीं पूछा जाएगा, बस ये पूछा जाएगा इस पेंटिंग को किसने बनाया है, तो तुम लिख सकते हो, लिख सकते हो वहाँ पर राजा रवि वर्मा जी ने, जिनका पहला पॉइंट जिनकी हम बात कर रहे हैं कि पेंटर्स उस टाइम के थे जैसे राजा रवि वर्मा जी, उन्होंने कई सारी इमेज प्रोड्यूस की, मास सर्कुलेशन में कई जगह इमेज बटने लग गई, क्योंकि इमेजेस अपने आप में कुछ कह रही थी। अब ये इमेज क्या कह रही है ये कमेंट में बताओ तुम। अगला पॉइंट कि poor wood engravers, poor wood engravers who made wood block set up shop near the letter presses and were employed by print shops. कि जो गरीब वुड इंग्रेवर्स थे, यानी कि वुड का ब्लॉक बनाते थे, उनको लेटर प्रेस के पास वो बैठ गए और उनको एम्प्लॉय कर लिया गया print शॉप के द्वारा। फिर third, cheap prints and calendars easily available in the bazaar या market could be bought even by poor to decorate the wall of their homes और वर्क ऑफ प्लेसेस और प्लेसेस ऑफ वर्क। यानी कि जो सस्ते print थे और कैलेंडर थे वो बहुत अच्छे इजीली अवेलेबल थे बाजार में, तो गरीब भी उसे खरीद के अपने घरों में लगा सकते थे। अब ये तो अलग-अलग पॉइंट हो गया कि इमेजेस आ रही थी, फिर वुड इंग्रेवर्स थे, फिर उसके बाद चीप print था जैसे कैलेंडर। फोर्थ पॉइंट कि caricatures by the eighteen seventies caricatures and cartoons were being published in journals, newspapers, commenting on social and political issues. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले कैरिकेचर क्या होता है ये देखो, ये है caricature the cover page of Indian Charivari. अगर पूछता है कि ये किसका कैरिकेचर है तो इंडियन चारीवारी ऑप्शन मार्क करना। इसमें दिखाया गया कि बीच में एक इंग्लिश मैन है और बगल-बगल इंडियंस बैठ के सुन रहे हैं उसकी गॉसिप और उसके आदेश और उसकी बातें। इसमें दिखाया गया कि कैसे हम सब गुलाम हैं इन इंग्लिश थिंकिंग की और वेस्ट की सोच के हम सब गुलाम हैं, हम सब बैठ के कैसे उनकी बातें सुन रहे हैं। तो ये फोर्थ पॉइंट की कैरिकेचर्स और कार्टून आने लग गए जर्नल और न्यूज़पेपर में, जो कमेंट करते थे सोशल और पॉलिटिकल इश्यूज पे, यानी कि कार्टून के तरीके में एक बहुत सीरियस मुद्दे पर कमेंट करते थे। फिर इसी में फिफ्थ पॉइंट लिख सकते हो कि there were imperial caricatures lampooning nationalist as well as nationalist caricatures या कार्टून्स क्रिटिसाइजिंग इंपीरियल रूल। क्या मतलब कि इंपीरियल यानी कि राजा महाराजा अपने कैरिकेचर्स पर वो करते थे print, यानी कि अपने कार्टून्स print करवाते थे जो नेशनलिस्ट लोगों का मजाक उड़ाते थे, और नेशनलिस्ट लोग यानी कि जो देशभक्ति में बिलीव करते थे, जो राजा महाराजा और ऐश और आराम के खिलाफ थे, वो चाहते थे कि गरीब अमीर सब मिल के एक देश में देश प्रेम के साथ रहें। वो जो अमीर लोग थे, इंपीरियल लोग थे, राजा लोग थे, उनके खिलाफ करते थे अपने कार्टून्स पब्लिश। तो अब सब लोग एक दूसरे के खिलाफ ओपनली पब्लिश कर रहे थे, और इसमें वुमेन पर क्या इंपैक्ट पड़ता है, क्या वुमेन का क्या रोल है India में, ये देखना है। फिर से पांच पॉइंट में पहला पॉइंट कि lives and feelings of women began to be written in particularly vivid and intense ways. क्या मतलब कि lives and women of women, women की जिंदगी के बारे में और उनकी फीलिंग के बारे में बहुत ज़्यादा विविड यानी कि अच्छे ब्राइट तरीके से और इंटेंस तरीके से लिखने जाने लगा। Then second point, women's reading therefore increased enormously या largely in the middle class homes. अब कई सारे वुमेन ऑडियंस के लिए पब्लिश हो रही है चीज़ें, तो वुमेन की ऑडियंस भी बढ़ेगी, वुमेन रीडिंग भी बढ़ेगी, तो वही हुआ। Third, liberal husbands and fathers began educated their women folk at home and sent them to schools. इसका मतलब कि जो लिबरल, लिबरल का मतलब जो फ्री सोच के थे, जो फ्रीली सोच पाते थे, जो रिस्ट्रिक्टेड या कंजर्वेटिव सोच के नहीं थे, वो सारे हस्बैंड्स, पति लोग और पिता लोग यानी कि फादर्स अपनी पत्नी या अपनी बेटी को भेजने लग गए स्कूल पढ़ाई लिखाई के लिए। फिर fourth point, many journals began carrying writings by women, कि कई सारे जर्नल्स में अब वुमेन खुद लिख भी रही थी, जो मैंने एग्जाम्पल शुरू में दिया था इंग्लिश साइड का, अब इंडियन साइड की बात हो रही है। कौन कौन इंडियन वुमेन ने लिखा था ये भी अभी हम आगे देखेंगे। एग्जाम्पल में तुम ले सकते हो कैलाश बासिनी देवी ने लिखा था, और महाराष्ट्र की ताराबाई शिंदे और पंडिता रामाबाई। और तो और एक तमिल नोवेल भी काफ़ी फेमस हुई थी जिसमें एक वुमेन ने लिखा था ये क्यूट, ये कोट की for various reasons my world is small, more than half my life's happening has come from books, happiness has come from books. For various reasons my world is small, more than half my life's happiness has come from books. वो दिखा रही हैं कि उनकी लाइफ जितने भी रीजंस हैं, कई रीजंस के वजह से उनका वर्ल्ड बहुत छोटा है, उनकी दुनिया बहुत छोटी है, और जितनी भी खुशियाँ उनके लाइफ में आई है आधी से ज़्यादा तो सिर्फ बुक्स की वजह से आई हैं। तो वुमेन ने अपनी चीज़ें काफ़ी अच्छे तरीके से दिखाई थी। तो ये था हमारा फोर्थ पॉइंट।
कि there also carried a syllabus and attached suitable reading matter which could be used for home based schooling. कि कई सारी ऐसी चीज़ें भी print हुई वुमेन के लिए जिसमें कई सारा अच्छा रीडिंग मैटर था, जिससे अच्छी होम बेस्ड स्कूलिंग भी हो सकती थी, कि घर में रह के भी स्कूलिंग हो सकती थी। अब fifth point and most important point about women and print in India कि conservative Hindus believed that a literate girl would be widowed and Muslims feared that educated women would be corrupted by reading Urdu romances. मतलब कि जो कंजर्वेटिव हिंदूज थे, कंजर्वेटिव यानी कि ऑर्थोडॉक्स हिंदूज, पुरानी सोच के हिंदूज, उनका मानना था कि अगर एक लड़की पढ़ लिख लेगी तो एक वो विधवा हो जाएगी, वो शादी के बंधन में नहीं रहेगी। और मुस्लिम्स का मानना ऐसा था कि अगर वुमेन पढ़ लिख लेती है तो वो पढ़ लिख लेगी उर्दू रोमांस है जिससे वो करप्ट हो जाएगी, लॉयल नहीं रहेगी, या फिर वो अपने पति के साथ नहीं रहेगी, एक पैट्रियार्कियल सोसाइटी में नहीं रहेगी अगर वो उर्दू रोमांसेस पढ़ लेगी। तो ऐसी भी सोच थी उस टाइम पे। और इसके अराउंड काफ़ी सारा print भी हुआ। पंजाब के राम चड्ढा ने पब्लिश की एक बुक जिसका नाम था स्त्री धर्म विचार, जिसमें लिखा गया था कि कैसे औरतों को एक अच्छी वुमेन बन के रहना है, कैसे घर चलाना है, कैसे अच्छी वाइफ बनना है। और ये इमेजेस देखो, ये इमेज दिखाया गया है घोर कली। इस इमेज का नाम है घोर कली। इसमें दिखाया गया है कि ये पति है, उसके ऊपर कंधे पे पत्नी बैठी है और सक्कड़ में बांध रखा है उसने अपनी माँ को। ऐसा दिखाया गया है कि ये ज़माना आ जाएगा कि फैमिली रिलेशन का डिस्ट्रक्शन हो जाएगा पूरा और पत्नी रा, राज करेगी और जो सास है या फिर पति के जो मेन आदमी है उसकी जो माँ है उसको बंदी बना लेंगे ये लोग मिलके। फिर यहाँ पर भी इसी तरह दिखाया गया है उल्टा, देखो आदमी तुम्हें दिख रहा है वायलिन बजाते हुए यानी कि सेवा करते हुए, और औरत तुम्हें हुक्का पीते हुए दिख रही है आराम से। तो ये दिखाया गया है कि वेस्ट साइड ने कैसे इंडियन कल्चर पे बहुत ज़्यादा प्रभाव डाला है। फिर आगे देखना है, वुमेन के बारे में हमने देख लिया, चिल्ड्रन के बारे में देख लिया। अब देखो कि गरीब लोग बेचारे क्या पढ़ पा रहे थे या नहीं। तो print and the poor people, बड़े इंटरेस्टिंग लोग भी तुम्हें इस टॉपिक में मिलेंगे। उसके पहले तीन पॉइंट्स की पहला, very cheap small books were brought to market in nineteen century Madras towns and sold at cross roads, allowing poor people travelling to markets to buy them. ये पॉइंट तुम्हें लिखने को नहीं आएगा, मैं तुम्हें समझा रहा हूँ कि बहुत सस्ती बुक्स भी आ गई थी यार मार्केट में, और चौराहे पे क्रॉस रोड्स पे बिकती थी और लोग मार्केट में घूमते फिरते खरीदते थे। Public libraries were set up from the early twenty century, expanding the access to books. Public library set कर दी गई थी जिससे लोग कॉमनली जाकर पढ़ सकते थे, बुक ईजिली एक्सेसिबल थी। और कौन सेट कर रहा था? वहाँ के जो अमीर लोग थे उनको ये अच्छा लगता था। क्या लगता था? फॉर रिच लोकल पैट्रॉन्स यानी देशभक्त, setting up a library was a way of acquiring prestige, इज्जत कमाने का एक जरिया था। तो अब इसमें कई सारी चीजें और हुई गरीबों के साथ, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन होना चालू हो गया।
अपर कास्ट लोग लोअर कास्ट लोगों पर अत्याचार करना शुरू कर दिए। उसके खिलाफ कई लोगों ने लिखा, जैसे कि ज्योति भाई फुले ने लिखा है अपनी बुक गुलामगिरी में, और ट्वेंटी सेंचुरी में भीमराव अंबेडकर जी ने महाराष्ट्र में, ईवी रामास्वामी नायकर जी ने मद्रास में, better known as Periyar, Periyar नाम से इनको जानते हैं, ईवी रामास्वामी नायकर जी को। ये लोगों ने मिलकर काफ़ी सारी चीज़ें लिखी किस चीज़ के खिलाफ, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन के खिलाफ। और एक फैक्ट्री वर्कर ने, काशी बाबा ने भी इसके बारे में लिखा अपनी बुक छोटे और बड़े का सवाल। ये बुक इंपॉर्टेंट है, अगर पूछता है कि छोटे और बड़े का सवाल किसने लिखा तो लिखना होगा Kashi Baba, a mill worker who worked in Kanpur. और एक और इंपॉर्टेंट बुक जिसको लिखा गया था सूरदर्शन चक्र के नाम के अंदर, जिसका नाम था सच्ची कविताएं। अब ये सारी बुक्स इंपॉर्टेंट है जिसका नाम आ सकता है और किसने लिखा था ये आ सकता है। आगे बढ़ते हैं लास्ट टॉपिक पर इस चैप्टर के, फिर देखेंगे important question. Print and censorship. क्या होता है सेंसरशिप? तुमने सुना होगा बॉलीवुड में सेंसरशिप होता है, मूवीज रिलीज होने से पहले सेंसरशिप में जाती हैं, सेंसर बोर्ड में जाती हैं। तो जो थोड़े से उल्टे पुल्टे टाइप के सीन्स होते हैं जो तुम देखने जाते हो ना, उन्हें सेंसर कर दिया जाता है, काट दिया जाता है कि एक वाइड ऑडियंस अगर देखे तो उसको कुछ भी गलत ना दिखे। अब क्या गलत है ये कौन डिसाइड करेगा? उस टाइम पे डिसाइड कर रहे थे जो पावर में थे, जो रूल कर रहे थे। India पे कौन रूल कर रहा था? ईस्ट India कंपनी, यानी कि ब्रिटिशर्स। तो उन्होंने 1857 की रिवॉल्ट के बाद, 1857 का रिवॉल्ट हुआ था ना, उस टाइम के बाद उन्होंने देखा कि print का इसमें काफ़ी बड़ा रोल है। तो जो नेटिव प्रेस थे, यानी कि लोकल प्रेस थे, वर्नाकुलर लैंग्वेजेस के प्रेस थे, यानी कि लोकल लैंग्वेज जैसे कि कन्नड़, पंजाबी, मद्रास, उर्दू या हिंदी, ये सारी लोकल लैंग्वेजेस के प्रेस पे कंट्रोल पाने के लिए पास किया वर्नाकुलर प्रेस एक्ट ऑफ 1878। ये किस पे बेस था? ये पूरा का पूरा मॉडल इनके एक्ट का बेस था इरिस प्रेस लॉस पे। और ये क्वेश्चन आ जाता है वन लाइनर में या एमसीक्यू में कि vernacular press act was based on या was modelled on dash press laws, तो इरिस प्रेस लॉस। अब इसमें क्या था कि गवर्नमेंट के पास पूरे के पूरे राइट्स थे कि जो भी कुछ पब्लिश होने वाला है उसको सेंसर कर सके, यानी कि कट कर दे कि इतना पैराग्राफ नहीं print होना चाहिए तो वो चीज़ नहीं print होगी। और सारे एडिटोरियल्स को, जितने भी वर्नाकुलर प्रेस के यानी कि लोकल लैंग्वेज के प्रेस थे, सब पर अब वो नज़र रखने लग गए। और नज़र इस कदर रखते थे कि एक बार अगर कोई भी सेडिशियस पाया गया, यानी कि एक बार अगर कोई भी अपराधी पकड़ा गया तो उसके न्यूज़पेपर को वार्निंग मिलती थी, लेकिन अगर दोबारा वो पकड़ा गया तो उस वार्निंग के बजाय उस पूरे के पूरे प्रेस को सीज कर दिया जाता था और प्रिंटिंग मशीनरी भी कन्फिस्केट कर लिया जाता था, हटा ली जाती थी वहाँ से। तो इतने कड़े लॉस थे जिसका नाम था the vernacular press act of 1878।
लेकिन क्या इसके बाद हम इंडियंस हार मान गए? क्या इसके बाद हम रुक गए? नहीं। इतने सारे मेजर्स के बाद भी जो नेशनलिस्ट की फीलिंग थी, जो देशभक्ति की फीलिंग थी, वो पब्लिश होती रही, होती रही, होती रही, कहीं ना कहीं से छुप छुपा के, रुक रुका कर, लेकिन देशभक्ति फैलती गई print में। उसका एक एग्जाम्पल तुम्हें देखने मिलेगा कि जब बाल गंगाधर तिलक ने लिखा था पंजाब रिवॉल्यूशनरीज के बारे में अपनी बुक केसारी में, और उनको अरेस्ट कर लिया गया, तो उनके अरेस्ट सुनते ही कि उनको इसलिए अरेस्ट किया गया है कि उन्होंने केसारी बुक में बहुत सारी चीज़ें लिखी है पंजाब रिवॉल्यूशनरीज के बारे में, तो बहुत बड़ा प्रोटेस्ट लॉन्च कर दिया था लोगों ने उस टाइम पे, जनता ने, जिससे मालूम पड़ता है कि हाँ, प्रेस का इम्पैक्ट भी था और इस वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के बावजूद इंडियंस पब्लिश कर रहे थे नेशनलिस्ट फीलिंग को और ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ। Hats off to the freedom fighters and hats off to you too, क्योंकि तुमने खत्म कर दिया ये नौ टॉपिक का लंबा चैप्टर। चार टॉपिक के बाद हमने Important Questions डिस्कस किए थे, अब पांच और टॉपिक्स खत्म हो चुके हैं। जल्दी से देख लेते हैं कि क्या-क्या हैं इसके Important Questions, कहां से बन सकते हैं Important Questions या वन वर्ड या एमसीक्यूज। देखो, सबसे पहला कि मैन्यूस्क्रिप्ट्स कौन-कौन सी लैंग्वेजेस में थी India में उस टाइम पे, तो संस्कृत, अरेबिक और पर्शियन और कई सारी वर्नाकुलर या लोकल लैंग्वेजेस भी थी। फिर उसके बाद print India में आता है तो कैसे कैसे आगे बढ़ता है, कैसे कैसे कौन लाता है print, गोवा में लाते हैं पोर्टुगीज मिशनरीज, जो मैंने आती रहा था ना, print comes to India P से आई, जिसके बीच में सी डी ई था, Portuguese missionaries, Catholic, Dutch, E से इंग्लिश और आई से इंडियन न्यूज़पेपर तक का सफर। फिर उसके बाद क्या हुआ जब नए फॉर्म ऑफ print आए, नए फॉर्म ऑफ print कौन कौन से थे, मैंने बताया था अलग अलग फॉर्म, जैसे कैरिकेचर, विजुअल पेंटिंग, ये सब चीज़ हो गई। फिर उसके बाद वुमेन पर print का क्या इंपैक्ट था, उसके पांच पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। जो पांच पॉइंट थे कि वुमेन के बारे में लिखा गया, वुमेन ने खुद लिखना स्टार्ट किया, और जो भी हस्बैंड फादर लिबरल थे उन्होंने भेजा पढ़ने के लिए, और तो और कई सारा सिलेबस भी ऐसा था जो घर बैठ के भी स्कूलिंग कराई जा सकती थी वुमेन की। और एक पॉइंट कि हिंदूज और मुस्लिम्स दोनों फैमिलीज के जो कंजर्वेटिव लोग थे वो नहीं चाहते थे कि उनके घर की बेटियां पढ़ें। फिर किसने क्या लिखा था यार, इस पे आ सकता है Important Question. तो तुम सबको पता है कि राम चड्ढा ने लिखा था स्त्री धर्म विचार, जिसमें लिखा गया था कि कैसे स्त्री को रहना चाहिए। फिर उसके बाद लिखा था ज्योतिबाई फुले ने गुलामगिरी, और काशी बाबा ने जो एक कानपुर के मिल वर्कर थे, छोटे और बड़े का सवाल। और एक कानपुर मिल वर्कर ने, एक और कानपुर मिल वर्कर ने लिखी थी एक बुक जिसका नाम था सच्ची कविताएं। तो ये सारी बुक्स थी। फिर print और सेंसरशिप पर आ सकता है क्वेश्चन, जो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा कि कौन सा लॉ पास हुआ था 1857 में और किस मॉडल पे बेस्ड था। तो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट जो बेस्ड था आयरिश प्रेस मॉडल पर।
ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जो हमने जल्दी जल्दी से देखे। डिटेल में तुम्हें सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, एमसीक्यूज हों, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस हों, चाहे फिर वो हों इमेज बेस्ड क्वेश्चन, सब कुछ तुमको ऐसी वर्कशीट्स में, डिस्क्रिप्शन में, टेलीग्राम चैनल नो बकवास पे और वेबसाइट padhle akshay डॉट कॉम पर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। जाकर डाउनलोड करो, सारे history के ANIMATED लेक्चर्स होते हैं कंप्लीट। अब क्या काम है, अबे ये नोटिफिकेशन वाली घंटी छेड़ दे, कुछ भी मिस ना हो। सब में ये वीडियो फैला दे कि कोई भी ऐसा ना रहे जो हमारी padhle गैंग से ना बिलोंग करता हो। सबको गैंग का मेंबर बना दे और फिर जाना, जा padhle.